वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
जुलाई मंथ 2023 के करंट अफेयर के साथ स्टडी फॉर civil services की टीम अपने निर्धारित समय पर करंट अफेयर लेकर के हाजिर है। जुलाई मंथ 2023 का पूरा प्री स्पेशल करंट अफेयर हम लोग यहाँ पर कंप्लीट करेंगे। प्री स्पेशल वर्ड इसलिए लिख दिया है क्योंकि ये आपके उन सभी एग्जाम्स में हेल्प कर सकता है जिनके नाम लिखे हुए हैं, जहाँ पर ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाएगा। किसी पेड ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए आप इन गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप मैसेज करके अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। सर्वप्रथम हम लोग एग्रीमेंट सेक्शन पे आ जाएँगे। एग्रीमेंट जो हुए हैं वो यहाँ पर डिस्कस करेंगे सारे। एक एग्रीमेंट कैंसिल हुआ है, उसकी चर्चा काफ़ी रही है, इस पर बात कर लेते हैं। ये न्यूज़ आपने देखी होगी, फॉक्सकॉन और वेदांता का जो टाई था, जो मतलब कह सकते हैं समझौता था, उसको तोड़ दिया है फॉक्सकॉन ने। फॉक्सकॉन ने कहा है कि वो इस डील में आगे नहीं बढ़ सकते हैं। फॉक्सकॉन के साथ वेदांता ने डील करी थी कि गुजरात में यहाँ पर सेमीकंडक्टर चिप्स बनाई जाएगी। डील अनाउंस हुई थी फरवरी 2022 में, सितंबर में आपने देखा था डील अप्रूव हो गई थी और इसमें कहा गया था कि गुजरात में सेमीकंडक्टर चिप्स बनाए जाएँगे। वेदांता और फॉक्सकॉन साथ मिलकर के काम करेंगे। फॉक्सकॉन ताइवान की एक प्रतिष्ठित चिप मेकिंग कंपनी है जो एप्पल को काफ़ी सारे प्रोडक्ट सप्लाई करती है। तो ये कहा गया है कि किन्हीं कारणों की वजह से फॉक्सकॉन इस डील में आगे नहीं बढ़ पाएगा। तो ये ध्यान रखिएगा, फॉक्सकॉन वेदांता का डील कैंसिल हो गया था जुलाई मंथ 2023 में। इस मंथ के एग्रीमेंट्स के बारे में बात कर लें तो ये ट्राईपार्टाइट एग्रीमेंट हुआ था, त्रिपक्षीय समझौता इंडिया, नेपाल और बांग्लादेश के बीच। इसके तहत नेपाल क्या करेगा, बांग्लादेश को बिजली सेल करेगा किसके थ्रू, इंडियन ट्रांसमिशन नेटवर्क के थ्रू। ठीक है, नेपाल किसको सेल करेगा बिजली, बांग्लादेश को इंडियन ट्रांसमिशन नेटवर्क के थ्रू। ये एग्रीमेंट वैसे जून में साइन हुआ है, इसको हम लोग अभी कर रहे हैं। एक जून 2023 को तीनों देशों की एक वर्चुअल समिट के दौरान ये समझौता किया गया था। इसके बाद एग्रीमेंट यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन, अभी Abu Dhabi department of education and knowledge जो यूएई में है, और Indian institute of technology Delhi. तो आईआईटी दिल्ली ने समझौता किया अबू धाबी के साथ कि अबू धाबी में एक अंतर्राष्ट्रीय परिसर स्थापित किया जाएगा, कि इंटरनेशनल कैंपस स्थापित स्थापित किया जाएगा अबू धाबी में। ये काफ़ी दिन से चर्चा हम लोग सुन रहे थे, ऑफिशियल एग्रीमेंट जुलाई में साइन हुआ है। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखना है कि आईआईटी मद्रास जो है ये भी एक ऑफशोर कैंपस अपना खोलने जा रहा है। आईआईटी मद्रास अपना कैंपस कहाँ पे खोल रहा है? और ये भारत का पहला आईआईटी, मतलब किसी भी आईआईटी का पहला ऑफशोर कैंपस होगा। ये जंजीबार में खुलेगा, जंजीबार में खुलेगा और कंट्री का नाम तंजानिया। ये ध्यान रखिएगा, इसको हम लोग mcq सेक्शन में भी करेंगे। वैसे भारत का और फ्रांस के टाइज आपको पता है काफ़ी मजबूत रहते हैं। अभी फ्रांस विजिट भी किया था बैस्टिल डे परेड में पीएम मोदी जी ने वहाँ पे, और एक समझौता किया गया है कि भारतीय पर्यटक वहाँ पर फ्रांस में यूपीआई के माध्यम से लेन देन कर सकेंगे। एफिल टावर में यूपीआई से जो है भारतीय पर्यटक पेमेंट कर सकेंगे। तो ये यहाँ पे एक अनोखा समझौता किया गया था। एग्रीमेंट इंडिया और यूएई के बीच एक और हुआ था, किसको लेकर के, एक बार फिर से इंडियन रुपी में ट्रांजैक्शंस को लेकर के। यूएई के डरहम और इंडियन रुपीज़ में क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शंस के लिए 15 जुलाई 2023 को समझौता हुआ है। आपने सुना होगा डी डॉलराइजेशन एक टर्म है, इसको काफ़ी हद तक भारत फॉलो कर रहा है। भारत अपने आईएनआर को यानी कि इंडियन नेशनल रुपी को प्रमोट करना चाहता है और इससे ज़्यादातर ट्रेड करना चाहता है। काफ़ी सारे कंट्रीज इससे राज़ी भी हो गए हैं। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी कि आईएमएफ ने पाकिस्तान के साथ तीन बिलियन डॉलर की स्टैंड बाई व्यवस्था के लिए एक स्टाफ लेवल एग्रीमेंट साइन किया है। ठीक है, इसके साथ वही होता है कि जो डिसीज़न मेकिंग पावर्स हैं वो काफ़ी हद तक ट्रांसफ़र करनी पड़ती है कंट्री को स्टाफ लेवल एग्रीमेंट के थ्रू, ठीक है। यानी पाकिस्तान अपनी इकोनॉमी के या फिर इवन एडमिनिस्ट्रेशन एडमिनिस्ट्रेशन संबंधी फैसले स्वतंत्र रूप से नहीं ले पाएगा। भारत की जो डोपिंग विरोधी एजेंसी है नाडा, उसने समझौता किया है सराडो के साथ। सराडो कमीशन एक एंटी डोपिंग कमीशन ही है और किस किस कंट्री में काम करती है सराडो? बांग्लादेश में, भूटान में, मालदीव में, श्रीलंका में। इसका ऑब्जेक्टिव है रीजनल कोऑपरेशन इन्हेंस करना एंटी डोपिंग के क्षेत्र में, मतलब स्पोर्ट्स में एंटी डोपिंग को प्रमोट किया जा सके, इसके लिए सराडो और नाडा ने समझौता किया है। इंडिया और पनामा के बीच समझौता हुआ है निर्वाचन प्रबंधन के क्षेत्र में, ठीक है। दोनों देश निर्वाचन प्रबंधन और प्रशासन के क्षेत्र में एक दूसरे का सहयोग करेंगे। मिनिस्ट्री ऑफ defence और मझगांव डॉक शिपयार्ड लिमिटेड के बीच एक समझौता हुआ था। भारत की एक पनडुब्बी है आईएनएस अंकुश, ये सब सरफेस किलर पनडुब्बी है, इसकी मरम्मत के लिए समझौता किया गया था, ठीक है। इसके बाद आ जाते हैं भारत और संयुक्त अरब अमीरात के मध्य आर्थिक ऑपरेटरों के ऑपरेटरों के लिए पारस्परिक मान्यता व्यवस्था पर हस्ताक्षर, यानी कि India UAE mutual recognition of arrangement on economic operators. World customs organisation की ये एक तरीके से कॉपरेशन काउंसिल मीट हुई थी बेल्जियम की कैपिटल ब्रसेल्स में। यहीं पर इंडिया यूएई के बीच ये mutual recognition arrangement for authorised economic operators ये एग्रीमेंट साइन किया गया था। आ जाते हैं अपॉइंटमेंट सेक्शन पर। अपॉइंटमेंट में डॉक्टर थानी बिन अहमद अल जायदी या जायदी संयुक्त अरब अमीरात के विदेश व्यापार मंत्री हैं। इन्हें विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यू टी ओ के तेरहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का अध्यक्ष बनाया गया है। डब्ल्यू टी ओ का ये मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस अभी नहीं होना है, ये बाद में होना है, फरवरी 2024 में होना है, लेकिन अध्यक्ष अभी से इनको नामित कर दिया गया है। हसमुख आदिया ये विभिन्न पदों पर रह चुके हैं, इनको चेयरमैन गिफ्ट सिटी लिमिटेड का अभी हाल में बनाया गया है। संजय मिश्रा ये ईडी के डायरेक्टर हैं और कोर्ट ने जो है इनका टेन्योर एक्सटेंड कर दिया है, पंद्रह सितंबर तक ये बने रहेंगे ईडी के director. Peter Elbers international air transport के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स के अध्यक्ष बनाए गए हैं। श्री हर्ष चौहान, इनका अपॉइंटमेंट नहीं हुआ, इन्होंने इस्तीफा दिया है। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष के पद से इन्होंने इस्तीफा दे दिया है और अभी नए का अपॉइंटमेंट हुआ नहीं है। ऐसा हो सकता है हमको अगस्त सितंबर में नया नया अपॉइंटमेंट देखने को मिले। National commission for scheduled tribes में तब हम इसको देखेंगे। Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah ये प्रेसिडेंट बनाए गए हैं ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया के। Olympic council of Asia Satpal Bhanu Bharatiya Jeevan Bima Nigam के प्रबंध निदेशक बनाए गए हैं। क्यू डोंग क्यू ये संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन के महानिदेशक के रूप में पुनः निर्वाचित हुए हैं, यानी कि re elected as the director general of United Nations Food and Agricultural Organisation F U N F A O के डायरेक्टर जनरल ये री इलेक्ट हुए हैं। उसके बाद जू हाओलियांग ये चाइना में संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी के अवर महासचिव के एसोसिएट प्रशासक बने, यानी कि under secretary general and associate administrator of the United Nations Development Programme. इनसे पहले उषा राव मोनारी थे, अब इनकी जगह ये आ गए हैं जू हाओलियांग।
उसके बाद आधव अर्जुन ये बास्केटबॉल फेडरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष बने हैं। शाहरुख खान ब्रांड एम्बेसडर ये आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के बने हैं। बहुत ज़रूरी है, पूछा जा सकता है। आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2023 के ब्रांड एम्बेसडर कोई क्रिकेटर ना होकर शाहरुख खान है। तो उनके साथ जो प्रोमो में शाहरुख खान के साथ दिनेश कार्तिक, जॉन्टी रोड्स, मुतैया मुरलीधरन, शुभमन गिल को दिखाया गया है। श्री अजीत आगरकर चेयरपर्सन ही बने हैं मेंस इंडियन क्रिकेट टीम के सिलेक्शन कमेटी के। बहुत दिन से सिलेक्शन कमेटी के अध्यक्ष की तलाश थी बीसीसीआई को। फाइनली अजीत अगरकर जो कि फास्ट बॉलर रह चुके हैं भारत के ही, तो इन्हें ये चेयरपर्सन बनाया गया सीनियर मेन सिलेक्शन कमेटी का। अब ब्रजेंद्र नवनीत ये वैश्विक व्यापार संगठन में भारत के एम्बेसडर और स्थायी प्रतिनिधि बने हैं। हर बड़े ऑर्गेनाइजेशन में भारत का एक एम्बेसडर और परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव होता है। जैसे रुचिरा कंबोज जो है वो यूएन में है, ऐसे ही डब्ल्यूटीओ में ये एम्बेसडर और परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हमारे बन गए हैं डब्ल्यूटीओ में, श्री ब्रजेंद्र नवनीत। फिर प्रीति अगलायन भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान की पहली महिला निदेशक, first women director of Indian Institute of Technology. IIT Madras का जो कैंपस जंजीबार तंजानिया में बनेगा उसकी ये डायरेक्टर घोषित की गई हैं। फर्स्ट फॉरेन कैंपस जो बनने वाला आईआईटी मद्रास का, किसी भी आईआईटी का, जंजीबार तंजानिया में, तो वहाँ पे डायरेक्टर अपॉइंट हुई हैं। उसके बाद एडगर्स रिंकेविक्स लाटविया के ग्यारहवें राष्ट्रपति बने, यूरोपीय संघ के पहले खुले तौर पर समलैंगिक राष्ट्र प्रमुख, openly head of the state in the European Union, जो कि एल जी बी टी क्यू समुदाय से आते हैं। इसके बाद आ जाते हैं कि राजा रमन, अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण के अध्यक्ष, chairperson of International Financial Services Centres Authority. Rakesh Pal twenty fifth director general of I C G, Indian Coast Guard के डायरेक्टर जनरल बने हैं राकेश पाल। फिर संयुक्त अरब अमीरात, ये राष्ट्र जो है एशिया प्रशांत मनी लॉन्ड्रिंग समूह के पर्यवेक्षक का दर्जा पाने वाला पहला अरब कंट्री बना है, ठीक है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। इसके बाद U Saravanan, chairperson and managing director of National Fertilizers Limited. Admiral Lisa Franchetti, इनको बड़ा पद मिला है, अमेरिकी नौसेना चीफ ऑफ ऑपरेशन की प्रमुख बनी है और संयुक्त चीफ ऑफ स्टाफ के सदस्य के रूप में सेवा देने वाली यूएस की पहली महिला। First women to serve as the US Navy chief of operations. इसके बाद Suresh Srivastava, senior Indian advocate, vice president of the global United Nations advocacy body. न्यायमूर्ति शिव कुमार सिंह, राष्ट्रीय हरित न्यायाधिकरण के कार्यवाहक अध्यक्ष। समंत कुमार गोयल जो है ये रिटायर हो गए हैं, तो एनजीटी के, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के अभी कार्यवाहक अध्यक्ष बने हैं justice Shiv Kumar Singh. Michelle Bullock, first female head of the Australia central bank. Australia के केंद्रीय बैंक की पहली महिला प्रमुख Michelle Bullock. Nivruti Rai, managing director of managing director and CEO of Invest Invest India. ये पांच सदस्यीय ग्रुप बनाया गया है, पांच सदस्यीय समिति बनाई गई है। इंडियन बैंक एसोसिएशन ने पांच सदस्यीय समिति बनाई गई है, किस लिए? जिससे कि आरबीआई के जो रिकमेंडेशंस थे functioning of asset reconstruction companies, asset reconstruction companies पर जो रिकमेंडेशंस दिए थे आरबीआई ने, उनके इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए आईबीए ने पांच सदस्यीय समिति बनाई है। इसमें कौन कौन शामिल है इसमें देख लेते हैं। अजीत कुमार शामिल है इसमें, इसके बाद शामिल है हर, हरिहर मिश्रा, फिर मैथिली बाल सुब्रमण्यम शामिल हैं, फिर शामिल हैं धर्मेंद्र पाली और अनुपमा रानाडे। ये सभी बड़े बड़े बैंकों के सीनियर ऑफिसर्स हैं। आईबीए ने इनको अपॉइंट किया है। रिजर्व बैंक के जो रिकमेंडेशंस थे, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज कैसे काम करेगी उन पर, उनके आ, आ, कह सकते हैं रिकमेंडेशंस को इम्प्लीमेंट करने के लिए कमेटी बनी है। Awards and honours July month में grand cross of the legion of honour Narendra Modi प्रधानमंत्री जब बैस्टिल डे परेड में भाग लेने के लिए गए थे फ्रांस में, तो उनको ये फ्रांस का सर्व नागरिक पुरस्कार मिला है। ये फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक और सैन्य सम्मान कहा जाता है। भारत के पहले प्रधानमंत्री मोदी जी बन गए हैं जिन्हें फ्रांस का ये पुरस्कार मिला है। इसके बाद आ जाते हैं honorary doctorate from Birmingham City University in England. ये शंकर महादेवन को मिला है जो कि सिंगर हैं। म्यूजिक और, और आर्ट्स के क्षेत्र में उनके कंट्रीब्यूशन के लिए ये अवार्ड मिला है। ये ऑनररी डॉक्टरेट ये बर्मिंघम यूनिवर्सिटी ने दिया है। पेन पिंटर प्राइज ये साहित्य का पुरस्कार है, माइकल रॉजन को मिला है, ब्रिटिश पोएट राइटर हैं। ASSOCHAM business excellence award 2023 ये मिला है national mineral development corporation limited को। अच्छा, national mineral development corporation limited का हेडक्वार्टर कहाँ पे है, आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। प्रीवियस वीडियोस में मैंने आपको बताया हुआ है, जल्दी से बताइए इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। उसके बाद द राइजिंग स्टार अवार्ड ये कोल इंडिया लिमिटेड को मिला था। मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्रीज की तरफ से कई सारे अवार्ड दिए गए थे, जैसे कोल मिनिस्ट्री को अवार्ड मिला था जीएम पोर्टल के थ्रू प्रोक्योरमेंट्स करने के लिए बेस्ट इंगेजमेंट कैटेगरी में। कोल इंडिया लिमिटेड को ये अवार्ड मिला था राइजिंग स्टार का। एनएलसी इंडिया लिमिटेड को अवार्ड मिला था टाइमली पेमेंट्स की कैटेगरी में। तो जीएम पोर्टल का कैसे इस्तेमाल करते हैं सारे निकाय, उनको देखते हुए ये कुछ अवार्ड अनाउंस किए गए थे। अब जाते हैं winner short film at Asia international competition. Asia international competition हुआ था कहाँ पर? शॉर्ट शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल में। ध्यान रखिएगा इसका नाम सही, शॉर्ट शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल 2023 में एक एशिया इंटरनेशनल कंपटीशन हुआ था। इसमें बेस्ट शॉर्ट फिल्म का अवार्ड मिला था लघु फिल्म श्रेणी में गिद्ध नामक फिल्म को, जिसके अभिनेता हैं Shri Sanjay Mishra. British national award Shekhar Kapur को मिला था बेस्ट डायरेक्टर कैटेगरी में। ये अवार्ड उन्हें उनकी film what's love got to do with it के लिए ब्रिटिश नेशनल अवार्ड मिला है। स्कोच गोल्ड अवार्ड ये जुलाई मंथ में मिला था जम्मू कश्मीर के रूरल लाइवलीहुड मिशन को। जम्मू कश्मीर रूरल लाइवलीहुड मिशन को पुरस्कार मिला था। इस थीम पर state state of governance India two thousand two zero four seven की थीम पर ये पुरस्कार मिला था जे एंड के एडमिनिस्ट्रेशन को। The rising global superstar of Indian cinema का पुरस्कार ये अभी मिला नहीं है, मिलेगा कार्तिक आर्यन को Indian film festival of Melbourne में, जो कि आयोजित होगा अगस्त में। एलिफेंट फैमिली अवार्ड ये मार्क शैंड पुरस्कार नीलगिरी पर्वत के आदिवासी जनजाति को मिला है, इंग्लैंड के शासक और इंग्लैंड की महारानी के द्वारा। इसमें तारा अवार्ड मिला है कार्तिकी गोंजाल्विस को। Oscar award winning documentary film elephant whispers जो इन्होंने बनाई थी उसके लिए ये पुरस्कार मिला है, मतलब elephant family award Kartiki Gonsalves को। ये अवार्ड इंडियन कंजर्वेशनिस्ट को दिया जाता है, भारतीय संरक्षणवादियों को।
लोकमान्य तिलक पुरस्कार 2023 प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को 1 अगस्त को दिया जाएगा तिलक मेमोरियल ट्रस्ट के द्वारा। ए I F F पुरुष महिला फुटबॉलर ऑफ द ईयर का पुरस्कार पुरुष श्रेणी में लाल यांजुआला चांगटे को मिला है, जो कि मुंबई सिटी एफ सी से खेलते हैं, भारत से खेलते हैं, फुटबॉलर हैं, और महिला श्रेणी में मिला है मनीषा कल्याण को। तो ये award A I F F का काफ़ी बड़ा अवार्ड होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। फुटबॉल के प्लेयर्स को दिया जाता है। पांचवा यूके भारत इंडिया अवार्ड्स यहाँ पे अनाउंस किया गया था। अब कई सारे अवार्ड थे, मैंने जरूरी वाले इसमें लिए हैं। Global Indian icon of the year ये मैरी कॉम को मिला है, जो बॉक्सर हैं। I G F U K special award ये नेहरू सेंटर को मिला है for significant contribution to UK India relations. और शेखर कपूर को life time contribution for UK India relations के लिए पुरस्कार मिला है। Most preferred work place of 2023-2024 NTPC limited को most preferred work place in India का अवार्ड मतलब मिला है टीम मार्क्समैन के द्वारा। UK PM point of light award ये मोक्षा रॉय को मिला है, सात साल की ये ब्रिटिश भारतीय स्टूडेंट है, ये जो है मिला है यूके का point of light award. Environmental airline of the year का पुरस्कार मिला है एतिहाद एयरवेज को, नेशनल एयरलाइन जो कि यूएई की है, सेकेंड टाइम लगातार दूसरे साल इनको अवार्ड मिला है environmental airline of the year का। पॉइंट ऑफ लाइट अवार्ड दो एक और को मिला है, मतलब ये मोक्षा रॉय के अलावा राजेंद्र सिंह धत्त को मिला है point of light award. Italy द्वारा भारतीय सैनिकों को, दिवंगत भारतीय सैनिकों को सम्मानित किया गया है जिन्होंने सेकेंड वर्ल्ड वॉर में पार्टिसिपेट किया था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के दौरान अपर टाइबर वैली में हुए युद्ध के दौरान मारे गए जो हमारे सैनिक थे, जैसे नायक यशवंत गाड़गे को विक्टोरिया क्रॉस इन्होंने दिया, और एक और है वाईसी यशवंत गाड़गे सुंदीलाल मेमोरियल भी इन्होंने बनवाया है। कहाँ बनवाया है? मोन्टोन में, जो कि इटली में है, तो ये ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, बुक्स एंड ऑथर में ज़्यादा बुक्स आई नहीं इस बार। थ्रू द ब्रोकन ग्लास ये ऑटोबायोग्राफी है, यानी आत्मकथा है टी एन शेषन की, जो फॉर्मर चीफ इलेक्शन कमिश्नर रह चुके हैं इंडिया के, और यही मोस्ट इंपॉर्टेंट बुक्स है। अगर इस महीने कोई बुक्स पूछे जाने की संभावना है तो ये वाली बुक ये आगे जरूर पूछी जा सकती है, आरओ में इसमें पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। काफ़ी ज़रूरी बुक है और काफ़ी ज़रूरी व्यक्ति की आत्मकथा है टी एन शेषन की, ठीक है। ये इलेक्शन कमिश्नर रहते थे तो नेता इनसे थर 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 कांपते थे, और ये सब आप पढ़ लीजिएगा इनके बारे में, ज़्यादा ज़रूरी नहीं है। काफ़ी सारे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स के लिए जाने जाते हैं Shri T N Seshan. As the wheel turns ये रंजीत प्रताप ने लिखी है किताब, मैनेजिंग डायरेक्टर जो हैं रायला कॉरपोरेशन के, इनकी किताब को जारी किया था former vice president M Venkaiah Naidu ji ने। कृष्णा द सेवेंथ सेंस ये मलयालम ट्रांसलेशन इसका हुआ है, देपा देबाशीष चटर्जी ने किताब लिखी है। बस इतना ज़रूरी है, किसने जारी किया ये सब आप स्किप कर सकते हैं, नहीं ज़रूरी है। फिर इसके बाद आ जाते हैं Maya Modi Azad, Dalit politics in the time of Hindutva, Sudha Pai और सज्जन कुमार ने ये किताब लिखी है।
India rising memoir of the scientist, ये आर चिदम्बरम और सुरेश गंगोत्रा की किताब है। एनटीआर के ऊपर किताब लिखी है यहाँ पर रामचंद्र मूर्ति कोंदुभाटला ने। इंपॉर्टेंट डे डेट्स थीम में नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस डे अट्ठाईस जून को होता है। नेशनल स्टैटिस्टिक्स डे ये होता है उनतीस जून को, ये काफ़ी पूछा जाता है इकोनॉमी में। इंटरनेशनल डे ऑफ ट्रॉपिक्स ये होता है उनतीस जून को ही। ये goods and service tax day GST दिवस ये एक जुलाई को होता है। जीएसटी कब जारी किया गया था? एक जुलाई 2017 को। यह आइकॉनिक डेट ध्यान रखिएगा। एक सौ एकवां अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस ये एक जुलाई 2023 को मनाया जाता है, मनाया गया इस साल, क्योंकि इसमें कोई फिक्स डे नहीं होता है, ये हर साल मनाया जाता है फ़र्स्ट सैटरडे ऑफ़ जुलाई में। तो फ़र्स्ट सैटरडे ऑफ़ जुलाई पड़ा था इस बार, आपका एक जुलाई को ही पड़ गया था। इसमें क्या हुआ कि एक कार्यक्रम हुआ था seventh India cooperative congress, Delhi में हुआ था प्रगति मैदान में। फ़र्स्ट और सेकंड जुलाई को इसकी थीम थी Amritkaal prosperity through cooperation in a vibrant India या फिर फॉर अ वाइब्रेंट इंडिया। इसके बाद राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस एक जुलाई को डॉक्टर विधान चंद्र रॉय के सम्मान में हम लोग मनाते हैं, बीसी रॉय के सम्मान में नेशनल डॉक्टर्स डे। सीए दिवस हम लोग मनाते हैं एक जुलाई को, तो डॉक्टर और सीए को एक जैसा मान करके आप याद रख सकते हैं कि डॉक्टर दिवस और सीए दिवस ये दोनों ही एक जुलाई को मनाया जाता है। International plastic bag free day, अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस ये तीन जुलाई को। इसके बाद वर्ल्ड जूनोसिस डे छः जुलाई को, सेकंड वर्ल्ड किस्वाहिली दिवस सात जुलाई को। पहला वर्ल्ड किस्वाहिली दिवस पिछले साल मनाया गया था 2022 में। Twenty third national fish farmers day ये दस जुलाई को होता है। और राष्ट्रीय मत्स्य विकास बोर्ड की स्थापना 2006 में मत्स्य पालन विभाग, मत्स्य पालन मंत्रालय, पशुपालन और डेयरी विभाग भारत सरकार के प्रशासनिक अधिकार के अंतर्गत एक स्वायत्त संगठन के रूप में की गई थी। राष्ट्रीय मत्स्य किसान दिवस वैज्ञानिक डॉक्टर के एच अली कुन्ही और डॉक्टर एच एल चौधरी की याद में मनाया जाता है। वर्ल्ड पॉपुलेशन डे ये 11 जुलाई को हर साल होता है और इस बार इसकी थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, unleashing the powers of gender equality, uplifting the voices of women and girls to unlock the world's infinite possibilities. बड़ी जरूर थीम है, लेकिन ये लर्न होना चाहिए आपको। कीवर्ड याद रखिएगा, जेंडर इक्वलिटी थीम है यहाँ पर, unlock a world world unlock theme है, अनलॉक कीवर्ड है और पॉसिबिलिटीज कीवर्ड है, वॉइस कीवर्ड है। इतना याद रख लेंगे तो ऑप्शन में आसानी से पहचान ले जाएँगे। तो सबसे पहली बार वर्ल्ड पॉपुलेशन डे कब मनाया गया था? ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ नवासी में। ग्यारह जुलाई उन्नीस सौ सत्तासी में क्या है, वर्ल्ड पॉपुलेशन पाँच बिलियन पहुंच गई थी, तो उसी को देखते हुए दो साल बाद से वर्ल्ड पॉपुलेशन डे मनाया जाने लगा। इंटरनेशनल मलाला दिवस ये बारह जुलाई को होता है। नाबार्ड फाउंडेशन डे बारह जुलाई को होता है। बयालीसवां स्थापना दिवस मनाया गया था। किस वर्ष जो है स्थापना हुई थी, जल्दी से कमेंट करके बताइए। नाबार्ड वगैरह के वर्ष आपको लर्न होने चाहिए। वर्ल्ड यूथ स्किल्स डे पंद्रह जुलाई को, इस बार इसकी थीम थी skilling educators trainers and youth for transform transformative future, transformative future, ठीक है। इसके बाद वैश्विक अंतर्राष्ट्रीय न्याय दिवस ये सत्रह जुलाई को होता है।
इसी दिन रोम स्टैच्यूट को अपनाया गया था, अंगीकार किया गया था। Overcoming barriers and unleashing opportunities for social justice इस बार थीम थी। नेल्सन मंडेला दिवस 18 जुलाई को। वर्ल्ड चेस डे ये आपका 20 जुलाई को होता है और चेस बहुत महत्वपूर्ण है भारत के लिए। चेस की शुरुआत जो है भारत से मानी जाती है और इसको चतुरंग कहा जाता था। चतुरंग के बारे में हरियाणा पीसीएस का जो पेपर हुआ था री एग्जाम 2021 का, उसमें पूछा गया था। इसके बाद इंटरनेशनल मून डे ये बीस जुलाई को होता है। इस साल बड़ा ज़रूरी है क्योंकि ऑब्वियसली बात है इस साल चंद्रयान थ्री हम लोग लॉन्च कर रहे हैं और पहुंच भी सकता है अगस्त में। वर्ल्ड ब्रेन डे ये बाईस जुलाई को होता है। नेशनल मैंगो डे बाईस जुलाई को, ब्रॉडकास्टिंग डे तेईस जुलाई को, मैंग्रोव पारिस्थितिकी के संरक्षण के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस छब्बीस जुलाई को, वर्ल्ड नेचर कंजर्वेशन डे अट्ठाईस जुलाई को। इसकी थीम थी forest and livelihood. World hepatitis day की थीम थी वन लाइफ वन लीवर। इसके बाद डिफेंस में आ जाते हैं। सैन्य अभ्यास ये आग्नेयास्त्र हुआ था पूर्वी लद्दाख में, भारतीय सेना ने इसका आयोजन किया था। First maritime partnership exercise India France और यूएई की ये संयुक्त रूप से हुई थी। कहाँ पे? विशाखापट्टनम में, जिसको वाइजैग कहते हैं। इसमें भारत के गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर जहाज और पेट्रोल वीजल आईएनएस सुमेधा ने पार्टिसिपेट किया था और आईएनएस राणा ने पार्टिसिपेट किया था। सातवां भारतीय नौसेना अमेरिकी नौसेना का बचाव विस्फोटक आयुध निपटान अभ्यास ये कोच्चि में हुआ था। सेल्वेक्स इसको कहते हैं। इंडिया यूएस की नेवी का एक्सरसाइज सेल्वेक्स ये हुआ था कोच्चि में। जापान इंडिया का मैरीटाइम एक्सरसाइज जाइमेक्स ये विशाखापट्टनम में। ऑपरेशन सदर्न रेडीनेस ये सीशेल्स के साथ हमने किया था, आईएनएस सुनैना ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। Joint military exercise Talisman Sabre ये ऑस्ट्रेलिया में हुई थी और इसमें कई सारे कंट्रीज ने पार्टिसिपेट किया था। उनके नाम यहाँ पे लिखे हुए हैं। तेरह देशों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, इंडिया ने भी इसमें पार्टिसिपेट किया था। India Mongolia joint military exercise nomadic elephant ये उलान बाटर मंगोलिया में हुई थी। ऑपरेशन बहादुर ये पुंछ कश्मीर में ये एंटी टेरर ऑप चलाया गया था। राष्ट्रीय राइफल्स कश्मीर पुलिस ने चार आतंकवादियों को जहां वो बिलोंग करते हैं वहां पहुंचा दिया। और ऑपरेशन त्रिनेत्र ये भी हुआ था, ये पुंछ सेक्टर में हुआ था जम्मू कश्मीर में, और ये भी एंटी टेररिस्ट ऑपरेशन था। साइंस एंड टेक सेक्शन में आ जाते हैं। विश्व का पहला मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन वाला रॉकेट स्पेस में लॉन्च किया गया था। और ये सब जो ज़्यादातर ये सब चीज़ें करता है चाइना करता है, सबसे पहले यूएस करता है, चाइना करता है। रॉकेट वगैरह में आजकल चाइना काफ़ी ध्यान दे रहा है। हालांकि प्रयास इससे पहले अमेरिका भी कर चुका है। अमेरिका ने जो है टेरान वन लॉन्च किया था, लेकिन ये रॉकेट स्पेस तक पहुंच ही नहीं पाया, मिशन फेल हुआ। इलॉन मस्क की प्राइवेट कंपनी स्पेसएक्स ने अपनी स्टारशिप लॉन्च की, ऐसे ही मतलब मीथेन लिक्विड ऑक्सीजन वाले रॉकेट से, लेकिन ये भी सक्सेसफुल नहीं रही। चाइना ने सक्सेसफुली इसको भेजा। लैंड स्पेस द्वारा ये बनाया गया था चाइना कंपनी के द्वारा। जुक्यू टी टू नाम का ये कैरियर रॉकेट था। अगेन ये सबसे ज़रूरी है कि रॉकेट का नाम क्या था। World first methane liquid oxygen rocket का नाम है जुक्यू टू या, या जू क्यू टू, ऐसे याद रख लीजिए आप।
आगे जाते हैं, फॉस्फीन गैस को डिस्कवर किया गया है वीनस के एटमॉस्फेयर में। 2020 में फॉस्फीन को वीनस के क्लाउड में डिस्कवर किया गया था, तब से प्रयास जारी हैं। फॉस्फीन को फाइनली यहाँ पे वीनस के एटमॉस्फेयर में ढूंढ लिया गया है फॉस्फीन गैस को, ध्यान रखिएगा। इसके बाद first open source computer operating system जो है चाइना ने लॉन्च किया है। चाइना ने अपना घरेलू यानी domestic open source desktop operating system DOS launch कर दिया है, जिसे ये लोग ओपन काइलिन 1.0 कह रहे हैं। ठीक है, ओपन काइलिन एक लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, विंडो नहीं, ध्यान रखिएगा। तो यूएस यूएस की टेक्नोलॉजीज पर निर्भरता कम करना चाहता है चाइना, तो इस वजह से इन्होंने अपना खुद का बना लिया। जैसे भारत ने अपना मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार ओएस बनाया, लेकिन तब से उसकी कोई चर्चा ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं हम लोग थ्रेड्स। थ्रेड्स के बारे में हमने सुना होगा, कई लोगों ने अकाउंट बनाया होगा। माइक्रो ब्लॉगिंग साइट है, ट्विटर और कह सकते हैं हम लोग इंस्टाग्राम के कई सारे फीचर्स को इसमें चुरा लिया गया है या कॉपी कर लिया गया है। 500 कैरेक्टर 5 मिनट की वीडियो का सपोर्ट है। इंस्टाग्राम और ट्विटर से चुराया हुआ ऐप है कुल मिला करके, या उससे मतलब इंस्पायर्ड हम लोग कह सकते हैं अच्छे लोगों की भाषा में। India will launch seven satellites of Singapore. Will launch की जगह लॉन्च्ड कर दीजिए, क्योंकि सक्सेसफुली लॉन्च कर दिया गया है, सैटेलाइट्स ऑर्बिट में पहुंच भी चुके हैं। और कौन सा प्रमोचन यान यानी, यानी रॉकेट हमने यूज़ किया था, P S L V C fix C fifty six, ये बहुत ज़रूरी है। प्रमोचन यान ध्यान रखा करिए किसी भी प्रमोशन में। P S L V C fifty six यहाँ पे ध्यान रखिएगा, इससे लॉन्च किया गया था। सिंगापुर के उपग्रहों को जो है लॉन्च किया गया था। Sagar Sampark made in India navigation system ships के लिए इसको इनॉग्रेट किया गया। ये एक differential global navigation satellite system है। इंडिया ने अपनी शिप्स के लिए अपना खुद का बनाया हुआ डेवलप किया है। ग्लोबल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम में जो त्रुटियां खामियां होती हैं उसको ये हमारा differential global navigation satellite system दूर करने का काम करता है। ठीक है, इसको 12 जुलाई को जो है इनॉग्रेट किया गया था हमारे मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के द्वारा। सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप ये पुणे में जो है जारी किया गया है। पुणे का inter university centre for astronomy and astrophysics ने एक यूनिक स्पेस टेलीस्कोप डेवलप किया है, जो सोलर अल्ट्रावायलेट इमेजिंग टेलीस्कोप है। इसको आदित्य मिशन में भी यूज़ करने वाले हैं, ऐसा कह रहे हैं। ये मोस्ट रिफ्लेक्टिव एक्सो प्लैनेट अब तक का सबसे मोस्ट रिफ्लेक्टिव डिस्कवर किया गया है। ठीक है, काफ़ी हॉट है और काफ़ी यूनिक है अपने सोलर सिस्टम में। हॉट यानी कि गर्म। भारत का जो रीजनल नेविगेशन सैटेलाइट सिस्टम है, जिसको हम लोग नाविक बोलते हैं, इस पर आधारित एक पोजिशन पोजिशनिंग नेविगेशन और टाइमिंग डिवाइस पीएनटी डिवाइस अभी डेवलप की गई है। किसने इसको डेवलप किया है? एलेना जियो सिस्टम्स नामक फर्म है बेंगलुरु में, उन्होंने बनाया है PNT positioning navigation and timing device. इसका उपयोग railway, भूमि सर्वेक्षण, दूरसंचार, टेलीफोन लाइन्स बिछाने, तेल और गैस की खोज करने में सटीक नेविगेशन फंक्शंस के लिए किया जा सकता है। जोहा चावल काफ़ी चर्चा में, पूर्वोत्तर क्षेत्र में उगाया जाने वाला एक सुगंधित चावल होता है। ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करने के लिए जाना जाता है। ठीक है, ब्लड ग्लूकोज लेवल कम करने के लिए जाने जाने वाला एक तरीके का जोहा राइस है। मधुमेह प्रबंधन यानी कि डायबिटीज़ मैनेजमेंट के लिए एक अच्छे तरीके से काम आने वाला न्यूरो ट्रॉस्ट्यूटिकल हो सकता है। ये ये शीतकालीन धान है और सुगंध के लिए जाना जाता है, सुगंध स्वाद के लिए। इतना बस ध्यान रखिए, बाकी जो गैर जरूरी तथ्य हैं वो आपको हटा करके पीडीएफ में मिल जाएंगे।
ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स जो है बहुत सारी मेटाबॉलिक डिसीजेज जैसे डायबिटीज़, हार्ट डिसीजेस, कैंसर आदि को दूर करने का काम करते हैं, जो इसमें पाए जाते हैं चावल में। एक नई वैरायटी जो है गेहूं खोजी गई है, P B W R S one, Punjab university ने इसको डेवलप किया है। तो ये भी डायबिटीज़ पेशेंट के लिए काफ़ी अच्छा काम आएगा। इसकी ब्रेड खाने से तुरंत ब्लड ग्लूकोज लेवल पीक नहीं करेगा। इस गेहूं में जितना स्टार्च कंटेंट होगा उसका केवल, मतलब जितना वीट में स्टार्च कंटेंट होता है नॉर्मल वीट में, उसके को तुलना में मात्र साठ सत्तर परसेंट ही रहेगा। सोशल मीडिया ऐप ट्विटर ने अपना नया लोगो यहाँ पे लॉन्च किया। किसी ने अगर ट्विटर चलाते हैं देखा होगा, एक्स करके कर दिया है, ठीक है। तो ट्विटर को अब एक्स के नाम से जाना जाएगा। तो ट्विटर नाम रहेगा, लोगो उनका बर्ड ना होकर के एक्स है, ठीक है। बहुप्रतीक्षित ये था और कई लोगो चेंज कर रहे हैं। लोगों की जगह कुछ लोग कहते थे डोजी आने वाला है, डोजी मीम वाला डॉग आने वाला है, लेकिन वो नहीं है, एक्स है लोगो। ट्विटर के सीईओ इस समय लिंडा यकारिनो है, ध्यान रखिएगा, एलॉन मस्क नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। क्लाउड सीडिंग का सफल परीक्षण यहाँ पर आईआईटी कानपुर के विशेषज्ञों ने किया था और एक कृत्रिम उड़ान का बाकायदा परीक्षण भी किया, सिल्वर आयोडाइड, ड्राई आइस वगैरह सब यूज़ करके 5000 फीट ऊपर रेन कराई गई बाकायदा, सक्सेसफुली इसको टेस्ट किया गया, ठीक है। ये हम आपको वैसे यूपी करंट में भी दे चुके हैं, तो इसका दोबारा यहाँ पर रिपीट करना जरूरी नहीं है, तो मैं जल्दी आगे बढ़ा रहा हूँ इसको। लीजा नामक एक एआई जनरेटेड न्यूज़ एंकर लॉन्च किया है ओडिशा ने। तो ये जरूरी है कि किस राज्य ने इसको लॉन्च किया, ओडिशा ने। तो ये न्यूज़ एंकर है जो कि मतलब न्यूज़ जो लिख करके दी जाएगी उसको पढ़ देगा। अप्रैल 2023 में कुवैत न्यूज़ ने सबसे पहले एक एआई जनरेटेड एंकर से न्यूज़ पढ़वाने का फैसला किया था, जिसको फ़ैदा लॉन्च, फ़ैदा कहा गया था, ठीक है। ओडिशा की हथकरघा साड़ी पहने एक कृत्रिम मतलब महिला दिखाई गई है जो कि हिंदी, अंग्रेजी, उड़िया में न्यूज़ पढ़ सकती है। फ्रांस ने एक हाइपरसोनिक ग्लाइड मिसाइल का परीक्षण किया है जिसका नाम है वी मैक्स। 26 जून को इसका परीक्षण किया था और बस इतना ध्यान रखिए यहाँ पे। इसके बाद आ जाते हैं Indonesian communication satellite Satria one. Satria one ये इंडोनेशियन कम्युनिकेशन सैटेलाइट है, इसको इन्होंने लॉन्च किया जून में, ठीक है। इसके बाद क्रीमियन कॉन्गो रक्तस्रावी बुखार, Crimean Congo haemorrhagic fever virus, ये काफ़ी चर्चा में रहा था। ये कहाँ पे देखने को मिला है? इसकी बीमारी की स्प्रेड यूरोप, अफ्रीका और मध्य पूर्व जैसे देशों में देखी जा रही है। भारत सिक्स जी अलायंस के बारे में बात कर लेते हैं तो जैसे हमने फाइव जी में अब रोल आउट कर दिया है फाइव जी टेस्ट बेड को, आईआईटी मद्रास लीड कर रहा था, फाइव जी कई सारे टावर हमने बनाए हैं और ऐसा कहा जा रहा है कि third largest, third largest five G ecosystem Bharat के पास है। हालांकि वो जिस पैरामीटर्स का यूज़ कर रहे हैं वो अलग तरीके का है। जैसे भारत में इतने सारे टावर लगाए गए हैं, लेकिन भारत में जनसंख्या इतनी ज़्यादा है कि हर किसी को अभी तक फाइव जी नहीं मिल पाया है। खैर जो भी, जो भी, जो भी है, फाइव जी इकोसिस्टम हमने लिटरली हासिल कर लिया है सरकार के हिसाब से। अब हम सिक्स जी पर जो है लीप आउट करना चाहते हैं।
तो भारत ने सिक्स जी अलायंस यहाँ पे शुरू किया है। भारत सिक्स जी अलायंस सबसे पहले अंडरस्टैंड करना चाहता है कि हम कहाँ पे सामाजिक तौर पर और व्यावसायिक तौर पर कैसे सिक्स जी का यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, फाइव जी ले आए, अब फाइव जी का रिक्वायरमेंट ही क्या है, आपके घर में फाइव जी का इस्तेमाल कैसे हो। अब आप कहेंगे टीवी देखना है, फोर के में, एट के में टीवी देखना है, वो भी जो है चल जाता है, जो कह सकते हैं फोर जी भी अगर फास्ट है तो चल जाता है। ठीक है, तो फाइव जी के उपयोग इंटरनेट ऑफ थिंग्स में हो सकते हैं, ऑटोमेटेड व्हीकल्स में हो सकते हैं, internet of things kitchen appliances में हो सकते हैं, ठीक है, स्मार्ट रेफ्रिजरेटर्स में हो सकते हैं। लेकिन वही बात है कि इन सबको अफोर्ड कौन करेगा, इनको सबको अफोर्ड, अफोर्ड हर कोई नहीं कर सकता है, लग्जरी प्रोडक्ट्स हैं। तो वही हमको देखना पड़ेगा कि सिक्स जी का उपयोग आम जनमानस जो है कैसे कर सकता है। सिक्स जी का यूज़ पहले हम लोग देखेंगे और उसके हिसाब से फिर आर एन डी इनिशिएटिव्स इसमें जो है चालू कर देंगे। ये है भारत सिक्स जी अलायंस कुल मिलाकर के। इसको कौन लीड कर रहा है ये सब नहीं बताया गया है, आगे के मंथ में हम आपको बता देंगे। ऑस्टियो एच आर नेट नामक एक ए आई बेस्ड डीप लर्निंग आधारित एक फ्रेमवर्क बनाया गया है। आई टी गुवाहाटी के शोधकर्ताओं ने विकसित किया है। इससे क्या कर सकते हैं कि एक्सरे से पता किया जा सकता है कि आर्थराइटिस को किसी व्यक्ति को कितना सीवियर है। ठीक है, मतलब जैसे एक्सरे अभी लेते हैं तो उसमें डॉक्टर बता पाते हैं कि आर्थराइटिस कितना सीवियर है। इसको वैसे डीप लर्निंग से लेस करना चाहते हैं मशीन को, जिससे जो हड्डियों में आर्थराइटिस हो जाता है और खासकर घुटनों में, उससे ये पता लग सकेगा कि वो कितना गंभीर है और क्या उसको ट्रीट किया जा सकता है कि नहीं। ठीक, रेजर पे द्वारा मलेशिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे लॉन्च किया गया है। तो इसको उन्होंने करलेक बाई रेजर पे नाम से रीब्रांड करके वहाँ पे लॉन्च किया। तो रेजर पे भारत का गेटवे है, इन्होंने मलेशिया में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय भुगतान गेटवे लॉन्च किया है। यूरोपियन अंतरिक्ष एजेंसी, यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने एक यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप लॉन्च किया है अपना, यूक्लिड स्पेस टेलीस्कोप। ये छः वर्ष तक इसका यूज़ करेंगे। इसके तहत वो क्या कर रहे हैं कि जितनी भी दस अरब प्रकाश वर्ष के विस्तृत क्षेत्र में जो गैलेक्सीज फैली हैं उनका एक थ्री डी मैप ये बनाएंगे। ठीक, तो रिसर्च के काम आएगा कुल मिलाकर के। गुइलिन बेरे सिंड्रोम की वजह से स्वास्थ्य आपातकाल कहाँ भी घोषित किया गया है? पेरू में। पेरू में एक नई बीमारी देखने को मिल रही है, गुलियन बेरे सिंड्रोम। नब्बे दिन का आपातकाल इन्होंने नेशनल इमरजेंसी वहाँ पे लगाई है जीबी सिंड्रोम की वजह से। World's largest private communication satellite Jupiter three, इसको फ्लोरिडा से लॉन्च किया गया। स्पेसएक्स का सैटेलाइट है, ठीक है, ये प्राइवेट स्पेस एजेंसी है अमेरिका की। तो स्पेसएक्स ने मैक्सार टेक्नोलॉजी का दुनिया का सबसे बड़ा निजी उपग्रह जुपिटर थ्री अंतरिक्ष में लॉन्च किया। ठीक है, world's largest private satellite Jupiter three, ये सत्ताईस जुलाई को लॉन्च किया किसने? स्पेसएक्स ने। स्पेसएक्स किसकी कंपनी है बताने की जरूरत नहीं, एलॉन मस्क की कंपनी है। और world's largest private communication satellite उन्होंने लॉन्च कर दिया है। साइंस टेक सेक्शन का जुलाई मंथ 2023 का सबसे बड़ा करंट इवेंट चंद्रयान, इसके महत्वपूर्ण तथ्य देख लेते हैं। थोड़ा बड़ा जरूर होगा, लेकिन चंद्रयान से आप कुछ भी मिस नहीं करेंगे। कोई भी क्वेश्चन आ जाए चंद्रयान से तो आप इसको आंसर कर सकेंगे। तो इसकी सॉफ्ट लैंडिंग वगैरह बाकी है वो हम अगस्त में देखेंगे। लॉन्च से संबंधित और लॉन्च से पहले जो भी डिटेल है उसको कवर कर लेते हैं।
तो लॉन्च डेट इसकी 14 जुलाई है 2023, दो पैंतीस पे इसको छोड़ा गया था। लॉन्च स्थल श्रीहरिकोटा के सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र से इसरो ने इसको छोड़ा। चंद्रयान थ्री का प्रमोचन यान क्या है? L V M three M four. Again L V M three M four इसका प्रमोचन यान है, ध्यान रखिएगा, जिसको लॉन्चर बोलते हैं। उसके बाद चंद्रयान थ्री की तेईस अगस्त 2023 को लैंडिंग होनी है। पूरी यात्रा में बयालीस दिन लगने का अनुमान है, तो तेईस चौबीस कुछ भी हो सकता है। पहले पूछा जा चुका है चंद्रयान टू के बारे में कि लैंडिंग कहाँ पे होगी, तो दक्षिणी ध्रुव यानी कि साउथ पोल के समीप होनी है, जिसको फार साइड कहा जाता है, ठीक है, far side of the moon में, साउथ पोल में इसकी लैंडिंग होनी है। इंग्लिश मीडियम में भी दिया हुआ है नीचे, आप यहाँ पे देख पाएंगे, ठीक है। और टोटल मास इसका उनतालीस सौ के जी, प्रोपल्शन मॉड्यूल इक्कीस सौ अड़तालीस के जी का, लैंडर मॉड्यूल सत्रह सौ बावन के जी का, रोवर यहाँ पे छब्बीस के जी का है। कुल मिलाकर चंद्रयान थ्री इंडिया का थर्ड लूनर मिशन है और कुल मिलाकर सेकंड अटेम्प्ट है सॉफ्ट लैंडिंग अचीव करने का। अभी तक केवल तीन देश यहाँ पे सॉफ्ट लैंडिंग अचीव कर पाए हैं। भारत चौथा देश बन जाएगा अगस्त में अगर सॉफ्ट लैंडिंग यहाँ पे परफॉर्म कर पाए तो। चंद्रयान में तीन चीज़ें हैं, इंडिजिनस लैंडर मॉड्यूल है, प्रोपल्शन मॉड्यूल है और रोवर है, जिससे जो है सॉफ्ट लैंडिंग यहाँ पे करने वाले हैं। लैंडर का नाम विक्रम है और रोवर का नाम प्रज्ञान है। चंद्रयान टू में भी यही नाम थे और इसी को कैरी फॉरवर्ड किया गया, बदला नहीं गया है। लैंडर विक्रम और रोवर को प्रज्ञान कहा गया है। चंद्रयान थ्री के प्रोपल्शन मॉड्यूल में spectropolarimetry of habitable planet earth, ये शेप टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, ठीक। उसके बाद यहाँ पे कि चंद्रयान थ्री लैंडर में सोलर पैनल्स लगे हुए हैं और जो प्रज्ञान प्रज्ञान है ये छः पहियों वाला रोवर रोवर है। ये भी पूछा जा चुका है एक बार कि कितने पहिए हैं इसमें, छः हैं रोवर में। तीन लाइन में मेजर ऑब्जेक्टिव आप लिख सकते हैं, to demonstrate safe and soft landing on the far side या south pole of the moon, to demonstrate rover roving on the moon यानी कि रोवर चल करके दिखाएगा उसमें, और इन सीटू साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट जिसमें केमिकल और थर्मल थर्मल एनालिसिस भी शामिल है। अब चंद्रयान वन के बारे में लिखा है कि P S L V C eleven से इसको छोड़ा गया था, ठीक है, बाईस अक्टूबर दो हज़ार आठ को इसको छोड़ा गया था और इसमें डिटेक्शन ऑफ वाटर और हाइड्रोक्सिल इसको खोजा गया था मून लूनर सरफेस पे। चंद्रयान टू ये फेल हो गया था, सॉफ्ट लैंडिंग नहीं हो पाई थी। G S L V M K three M one से इसको लॉन्च किया गया था और अब L V M three M four से लॉन्च किया गया है। लैंडर और रोवर क्रैश कर गए थे मून की सरफेस पे, ऑर्बिटर सक्सेसफुली रहा था इसमें और इसने डेटा कलेक्ट किया था। तो देखते हैं सक्सेसफुल होता है कि नहीं, भारत के लिए काफ़ी गौरव की बात होगी। बाकी मून मिशन के अन्य देशों के जो फैक्ट हैं वो भी इसमें हमने लिख दिए हैं, ठीक है। या आप पेड ग्रुप वाले मेंबर्स इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, पूरी क्रोनोलॉजी यहाँ पे बताई गई है। इसके बाद आ जाते हैं और obituary सेक्शन पर, यानी कि जो महत्वपूर्ण व्यक्तियों के निधन हुए। ऑबिचुरीज देख लेते हैं यहाँ पर। नंबूदरी ये फेमस पेंटर और स्कल्प्टर नहीं रहे, केरल से संबंधित थे। ग्लेंडा जैक्सन ब्रिटिश अभिनेत्री नहीं रही, काफ़ी सारे अवार्ड से जीते हुए हैं। ओमन चांडी ये former chief minister of Kerala और सीनियर कांग्रेस लीडर ये नहीं रहे।
ये जो है चीफ मिनिस्टर केरल के दो बार रह चुके हैं 2004 से 2006 तक और 2011 से 2016 तक। स्कीम कैंपेन इनिशिएटिव देख लेते हैं। मेरा गाँव मेरी धरोहर इनिशिएटिव मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर का है। इसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या बताया जा रहा है? मेन ऑब्जेक्टिव इसका बताया जा रहा है एक कल्चरल सर्वे कंडक्ट करना। उनतीस राज्यों और सात केंद्र शासित प्रदेशों में एक कल्चरल सर्वे कंडक्ट किया जाएगा, जिसमें ये पता लगाया जाएगा कि आपका विलेज या मेरा विलेज या किसी का विलेज क्यों यूनिक है, उस विलेज या ब्लॉक की खास बात क्या है और उसको पूरा डॉक्यूमेंट किया जाएगा। ठीक है, तो इस तरीके से एक पूरा कल्चरल मैप तैयार हम लोग कर पाएंगे डॉक्यूमेंट के फॉर्म में कि कोई भी विलेज भारत के जो साढ़े छः लाख गाँव हैं तो उनमें क्या यूनिक है। इसके बाद आ जाते हैं हम लोग पीएम प्रणाम और यूरिया गोल्ड योजना पर। पीएम प्रणाम यानी कि promotion of alternate nutrients of agricultural management योजना। इसके तहत क्या है कि एक सल्फर कोटेड यूरिया, जिसको यूरिया गोल्ड कहा जा रहा है ब्रांड नेम, इसको इंट्रोड्यूस किया जाएगा फर्स्ट टाइम पूरे देश में। और ये जो है सल्फर की कमी को सॉइल में दूर करने का काम करता है और नीम कोटेड यूरिया जो प्रेजेंट में हम यूज़ कर रहे हैं उससे भी एफिशिएंट और इकोनॉमिकली वायबल बताया जा रहा है। Debt for nature swap initiative ये गैबोन नामक अफ्रीकन देश ने शुरू किया है। इसके तहत ये लोग ब्लू बॉन्ड सेल करके कुछ आ, कह सकते हैं धन जुटा रहे हैं, जिससे अपने वहाँ पर वो इंफ्रास्ट्रक्चर कार्य कर सकें। क्लाइमेट रिजाइलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर सारे डेवलपिंग कंट्रीज अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, क्लाइमेट रिजाइलेंट इंफ्रास्ट्रक्चर महंगा होता है और डेवलप्ड कंट्रीज अफोर्ड कर सकते हैं या फिर जिनकी इकोनॉमी बहुत अच्छी होती है वो कर सकते हैं। ठीक है, क्लाइमेट चेंज के प्रति वल्नरेबल कंट्रीज को नहीं कर सकता है। तो इसके लिए इन्होंने क्या किया है कि इन्होंने कुछ ब्लू बॉन्ड यहाँ पर जारी करने के लिए कहा है, जिससे ये साढ़े चार सौ मिलियन यूएस डॉलर्स जुटा सकेंगे अपने यहाँ पर climate change resilient infrastructure develop करने के लिए। इसके बाद national mission to eradicate sickle cell anaemia. Sickle cell anaemia खत्म करने के लिए मध्य प्रदेश के शहडोल नामक जिले में राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किया है पीएम मोदी जी ने और इसके दिशा निर्देश जारी किए हैं कि कैसे लोगों को सिकल सेल एनीमिया से जो है लाभ, मतलब सिकल सेल एनीमिया की बीमारी से इलाज कराया जाएगा। अब जल्दी से कमेंट का आंसर दीजिए, यहाँ पर एक क्वेश्चन का आंसर दीजिए कि कमेंट में कि सिकल सेल एनीमिया किस टाइप की डिसीज़ है, क्या ये डेफिशिएंसी डिसीज़ है, क्या ये जूनोटिक डिसीज़ है, क्या ये कम्युनिकेबल डिसीज़ है या फिर ये डेफिशिएंसी डिसीज़ है। जल्दी से कमेंट करके बताइए। अब स्वर्णिमा योजना के बारे में बात कर लेते हैं। सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा जारी किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य महिलाओं की आत्मनिर्भरता की भावना में संवर्धन करना है। जो महिलाएं अपना खुद का छोटा व्यवसाय शुरू करना चाहती है, स्मॉल बिजनेस, उनको यहाँ पर दो लाख रुपए तक का ऋण यहाँ पर पाँच प्रतिशत की ब्याज पर उपलब्ध कराया जाएगा। ये है स्वर्णिमा इनिशिएटिव। आयुष्मान भव प्रोग्राम ये यूनियन हेल्थ मिनिस्ट्री ने इसको किया था, इनॉग्रेट किया था। इसके तहत आयुष्मान आपके द्वार 3.0, आयुष्मान सभा, आयुष्मान मेला, आयुष्मान ग्राम जैसी विभिन्न इनिशिएटिव्स अपनाई जाएंगी, जिससे कुल मिलाकर जो जन आरोग्य योजना है, आयुष्मान भारत है, उसका लाभ जन जन तक पहुंचाया जा सके। ज्वाइंट एक्स ओशियन एक्सपीडिशन, ये साइंटिस्ट जो बांग्लादेश और मॉरिशस के थे, उन्होंने भारत के वीजल का प्रयोग किया अपने महासागर अभियान के लिए। ठीक है, रिसर्च वीजल इंडिया का क्या यूज़ किया गया था इन दो देशों के द्वारा, सागर निधि। तो ये ज्वाइंट एक्सपीडिशन 35 दिवस तक बांग्लादेश और मॉरिशस के वैज्ञानिकों ने यहाँ पे चलाया था। ठीक है, भारत के इस जो है सागर निधि वीजल का प्रयोग किया गया था। कोलंबी कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव जो हुई थी, कोलंबो सिक्योरिटी डायलॉग जो है, उसके फ्रेमवर्क में जो कंट्रीज आते हैं, जैसे बांग्लादेश हो गया, जैसे कि भारत है, जैसे मॉरिशस है, सीशेल्स है, तो उसके तहत भारत ने अपना जहाज़ रिसर्च के लिए इन दोनों देशों को दिया है। नारी अदालत पहल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आगे पूछा जा सकता है। तो महिलाओं से संबंधित जो छोटे छोटे विवाद होते हैं, झगड़ा जो है घर में हिस्सा न देना और जो है सम्मान न मिलना महिला को, घरेलू हिंसा वगैरह की छोटी छोटी घटनाएँ, उनके प्रति एक कह सकते हैं वैकल्पिक समाधान प्रदान करने के लिए ये महिला अदालत योजना शुरू की गई है। महिला अदालत में किसी को सजा नहीं दी जाएगी, यहाँ पर लोक अदालत की भावना के तहत म्यूचुअल जो कह सकते हैं हम लोग कंसेंसस उस पर पहुँच के मुकदमे को खत्म किया जाएगा। पहले ऐसा कुछ चलता था, पारिवारिक महिला लोक अदालत चलती थी या महिलाओं की पीपल्स कोर्ट 2014-15 तक ये चला करती थी NCW national commission of women के द्वारा, अब नहीं चलती है। उसी की तर्ज पर इसको नारी अदालत को री रीडेवलप किया जाएगा। पायलट बेसिस पर 50 विलेज में खाली चलेगी असम और जम्मू कश्मीर में। फिर इसकी प्रगति को देखते हुए इसको आगे बढ़ाया जा सकता है या तो फिर इसको नहीं आगे बढ़ाया जाएगा। कैनबिस मेडिसिन परियोजना जम्मू कश्मीर में शुरू हो चुकी है। इसमें जो हम किसका कैनेडियन फर्म का सहयोग ले रहे हैं, कनाडा की एक फर्म है इंडस कैन इसका नाम है। ये जो है सी एस I R के आई I am के साथ मिलकर, आई I am का मतलब है Indian Institute of Integrative Medicine, ये जम्मू कश्मीर में ही है। तो इसी इंस्टीट्यूट के साथ मिलकर के कैनेडियन फर्म इंडस कैन ये रिसर्च करने वाली है कैनबिस में, जिससे बहुत सारी ऐसी ड्रग बनाई जा सकती हैं जो कि काफ़ी महंगी मिलती हैं और भारत में अवेलेबल नहीं है। राज्य की योजनाओं में कुछ खास आया नहीं था। राज्य की योजनाओं में ये आई इनिशिएटिव देख सकते हैं, gender inclusive tourism policy आई नामक इसको शुरू किया है महाराष्ट्र ने, महाराष्ट्र के टूरिज्म डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन ने। इसके तहत क्या होगा कि महिला उद्यमिता विकास, महिलाओं के लिए बुनियादी संरचना सुविधा, महिला पर्यटकों की सुरक्षा पर ध्यान दिया जाएगा इस पॉलिसी के तहत। आई शब्द का अर्थ जो है महाराष्ट्र में वो क्या होता है? महाराष्ट्र की भाषा में आई शब्द का अर्थ होता है मदर। जून मंथ में स्पोर्ट्स सेक्शन देख लेते हैं। विंबलडन ये ग्रैंड स्लैम हुआ था, टेनिस ओपन जिसको बोलते हैं। चार ग्रैंड स्लैम में एक से एक होता है विंबलडन, ठीक है। तो इसमें पुरुष एकल के विजेता रहे थे कॉलरोस ऑल्ट्रास, कॉलरोस ऑल्ट्रास गार्सिया इनका पूरा नाम है। ये स्पेन से हैं, ध्यान रखिएगा। कई बार विनर जो है उसकी कंट्री का नाम पूछ लेते हैं, तो ये स्पेन से हैं। इन्होंने हराया था नोवाक जोकोविच को जो कि सर्बिया से। महिला एकल में विजेता रही थी मार्केटा वोंड्रोसोवा, ये चेक रिपब्लिक की प्लेयर हैं, चेक गणराज्य से आती हैं। और इन्होंने हराया था ओन जबूर को जो कि ट्यूनीशिया से आती हैं। ट्यूनीशिया एक अफ्रीकन कंट्री है, नॉर्थ अफ्रीका में। तो ये पहला विम्बलडन टाइटल था कॉलरोस अल्ट्रास का। आगे बढ़ते हैं हम लोग। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले दूसरे तेज गेंदबाज बने हैं स्टुअर्ट ब्रॉड। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले पहले तेज गेंदबाज इन्हीं के देश से, इन्हीं की टीम से खेलने वाले जेम्स एंडरसन हैं और सेकंड ही बन गए स्टुअर्ट ब्रॉड, ये ध्यान रखिएगा। बाकी अगर देखा जाए वैसे सारे गेंदबाजों को, यानी कि जैसे दो मेनली गेंदबाजी विधा होती हैं क्रिकेट में, इंटरनेशनल क्रिकेट में, स्पिन और पेस। तो पेस गेंदबाजों में तो सेकंड पर हैं और स्पिन गेंदबाजों को मिला दें तो कुल मिलाकर ये पाँचवें स्थान पर है विकेट लेने के मामले में। तेज गेंदबाजों में दूसरे स्थान पर है स्टुअर्ट ब्रॉड, इंग्लैंड से खेलते हैं। Canada open super 500 badminton tournament इसके विजेता रहे थे लक्ष्य सेन। इन्होंने हराया था ली शी फेंग को, ली शी फेंग को जो कि चाइना से हैं। विराट कोहली ने अपने कुल मिलाकर पाँचवां मैच खेला था वेस्टइंडीज़ के खिलाफ, सेकंड टेस्ट मैच, और इसमें छिहत्तरवां अंतर्राष्ट्रीय शतक उन्होंने लगा दिया था। विराट कोहली ने उपलब्धि अपने कुल मिलाकर पाँच सौ उनसठवीं इनिंग में हासिल की थी।
पाँचवें मैच की पाँच सौ उनसठवीं इनिंग में हासिल की थी। सचिन ने पाँच सौ सत्तासीवीं पारी में अपना छिहत्तरवां सेंचुरी लगाई थी, तो ये ध्यान रख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम लोग, वर्ल्ड टेबल टेनिस कंटेंडर्स, ये ट्यूनिस में हुआ था। सुतीर्थ, सुतीर्था मुखर्जी और आहिका मुखर्जी की जोड़ी ने आ, महिला युगल में यानी कि विमेंस डबल में ये टाइटल जीता था, ठीक है। World table tennis contenders Tunis. वर्ष के सर्वश्रेष्ठ एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट ये बने हैं ट्रिपल जंपर सेल्वा प्रभु तिरुरमन। एशियाई एथलेटिक्स एसोसिएशन द्वारा इनको एशियाई अंडर ट्वेंटी पुरुष एथलीट ऑफ द ईयर नामित किया गया है और ऐसा मतलब कह सकते हैं पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय बने हैं, पहले भारतीय एथलीट बने हैं। Guinness world record for fastest hit in badminton, इन्होंने एक स्मैश लगाया था मैच के दौरान जो कि पाँच सौ पैंसठ के एम पी एच की स्पीड से लगाया था और fastest hit by a male player का रिकॉर्ड अब इनके नाम हो गया है। ये हैं बैडमिंटन प्लेयर भारत के Satwik Sairaj Rankireddy. Korea badminton open 2023 इसको भी जीता था सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी की जोड़ी ने, जो कि काफ़ी इस समय टाइटल जीत रही है। इंडोनेशिया के फज्र अल्फियान और मोहम्मद रियान को हराया था इन्होंने फाइनल में। और रॉथसे बैडमिंटन ओपन 2023 इसकी विजेता रही थी कैटी बॉल्टर और उपविजेता रही थी जॉडी एना ब्रॉज। इसको आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, इतना ज़रूरी नहीं है। Lausanne diamond league, Lausanne diamond league को लास्ट ईयर भी नीरज चोपड़ा ने जीता था स्वर्ण पदक, इस बार भी नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक इसमें जीता है लॉसेन डायमंड लीग 2023 में। महिलाओं की भाला फेंक प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है मैकेंजी लिटिल ने ऑस्ट्रेलिया के। और भारत के मुरली श्रीशंकर पुरुषों की लंबी कूद स्पर्धा में पांचवें स्थान पर रहे थे। सत्ताईसवां हीरो सीनियर महिला राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप, इसमें बत्तीस टीमों ने पार्टिसिपेट किया था, विजेता रहा था तमिलनाडु और उपविजेता रहा था यहाँ पे हरियाणा। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दूसरे सबसे अधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज बन गए हैं रविचंद्रन अश्विन। तो रविचंद्रन अश्विन के बाद इस पास इस समय जो है 712 से अधिक विकेट हैं, ये केवल अनिल कुंबले से पीछे हैं इस समय, ठीक है। अनिल कुंबले के नौ सौ तिरपन करीब विकेट हैं, उनसे पीछे हैं, बाकी अब सेकंड नंबर पर हैं रविचंद्रन अश्विन। एशियन कबड्डी चैंपियनशिप का आयोजन हुआ था इस बार बुसान में, साउथ कोरिया में। तो उपविजेता यहाँ पर ईरान रहा था। भारत ने आठवीं बार एशियन कबड्डी चैंपियनशिप जीत ली है। छह टीमों ने इस पर पार्टिसिपेट किया था। S A F F football championship ये टूर्नामेंट जो है बेंगलुरु में आयोजन हुआ था। भारत इसमें विजेता रहा था, इसमें उपविजेता यहाँ पे कुवैत रहा था। ये एस एस एफ वाला सोशल मीडिया में काफ़ी वायरल हुआ था, तो इस बार इसके पूछे जाने की संभावना काफ़ी ज़्यादा है। First international women's kabaddi tournament in Dubai, इसके बारे में हमने आपको लास्ट मंथ बताया था। ये पूरा हो चुका है टूर्नामेंट और इसमें विजेता रहा है क्लब उमा कोलकाता और उप विजेता इसमें पंजाब पैंथर्स रहा है। कुल आठ टीमों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। First ever international women's kabaddi tournament इसका आयोजन कहाँ पे हुआ था? दुबई यूएई में, ध्यान रखिएगा। नवी मुंबई महाराष्ट्र से बिलोंग करने वाले अंशुमन झिंगरान नॉर्थ चैनल को पार करने वाले दुनिया के सबसे कम उम्र के व्यक्ति बन गए हैं। 18 वर्ष 125 उम्र की आयु में उन्होंने ये नॉर्थ चैनल को पार किया और Guinness book of world record में नाम दर्ज किया।
चौंतीसवां अंतर्राष्ट्रीय जीव विज्ञान ओलंपियाड हुआ था, इसमें भारत और सिंगापुर को चार चार स्वर्ण मिले थे और ये दोनों ही टॉप पर रहे थे इसमें। टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय मैचों में सात विकेट हासिल करने वाले, एक ही मैच में सात विकेट हासिल करने वाले पहले व्यक्ति बने मलेशिया के तेज गेंदबाज सयाजरुल इद्रास। सैयाजरुल इद्रास ने जो है आठ रन देकर सात विकेट लिए थे चाइना के खिलाफ। अभी आप समझ रहे होंगे कि ये सब क्या हो रहा है, तो ये जब क्वालिफायर होते हैं तो कई सारी ऐसी टीम खेलती हैं जो रेगुलर क्रिकेट नहीं खेलती हैं। तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट के एक ही मैच में सात विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज हैं मलेशिया से, ठीक है, सैयाजरुल इद्रास। ड्रीम इलेवन भारतीय टीम की प्रमुख जो है जर्सी प्रायोजक बन गई है। जर्सी स्पॉन्सर ड्रीम इलेवन है भारतीय टीम की जर्सी पर ड्रीम इलेवन देखने को मिलेगा। और बाईजू हट गया था तो उसके बाद से अब ड्रीम इलेवन ड्रीम इलेवन जो है प्रायोजक बन गई है। India's eighty third chess grand master, तिरासीवें ग्रैंड मास्टर बने हैं Aditya S Samant. Emerging teams का क्रिकेट एशिया कप 2023 का टूर्नामेंट हुआ था, इसमें पाकिस्तान ए ने इंडिया ए को फाइनल में हरा करके ये टूर्नामेंट जीत लिया है, emerging teams cricket Asia cup. इसके बाद ऑस्ट्रेलिया राष्ट्रमंडल खेल 2026 की मेजबानी करने वाला था, अब नहीं करेगा। ये बहुत जो है ज़रूरी है आगे आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए कि 2026 कॉमनवेल्थ की मेज़बानी ऑस्ट्रेलिया को करनी थी, अब वो नहीं करेगा। रीज़न इन्होंने क्या दिया है कि खर्चा जो उन्होंने अनुमानित किया था उससे ज़्यादा खर्चा निकल रहा है, तो इस वजह से वो अब इसका आयोजन नहीं करेंगे। तो जो भी कंट्री को अब मेज़बानी मिलेगी तो उसका नाम आपको ध्यान रखना पड़ेगा, वो हम आगे आपको करंट अफेयर में बताएंगे। एक अनोखा रिकॉर्ड सऊद शकील जो कि पाकिस्तान टेस्ट क्रिकेट टीम के प्लेयर हैं, ये पहले ऐसे क्रिकेटर बन गए हैं पूरे वर्ल्ड में जिन्होंने सात लगातार मैचों में हाफ सेंचुरीज लगाई हैं। सात लगातार मैचों में फिफ्टी प्लस इन्होंने स्कोर किया है। अब समिट्स पे आ जाते हैं। समिट में सबसे पहले फिफ्थ हेली शिखर सम्मेलन या फिर कह सकते हैं helicopter and small aircraft summit conference, ये खजुराहो में हुई थी मध्य प्रदेश में, और रीचिंग द लास्ट माइल इसकी थीम थी। और उड़ान 5.2 को इसमें लॉन्च किया गया था। दूर दराज के क्षेत्रों और क्षेत्रीय इलाकों में कनेक्टिविटी को बेहतर करने के लिए वन ए टाइप के कैटेगरी वन के छोटे विमानों के जरिए अंतिम छोर तक कनेक्टिविटी सुनिश्चित करने के लिए इसमें उड़ान 5.2 को लॉन्च किया गया है। तो उड़ान 5.2 ये किससे संबंधित है? छोटे विमानों को लॉन्च करने से और जो दूर दराज इलाके हैं जहाँ पर सड़क से नहीं पहुँचा जा सकता है वहाँ पर कनेक्टिविटी को इंश्योर करने के लिए। डब्ल्यू ट्वेंटी कार्यक्रम जी ट्वेंटी के तहत ये कहाँ पे हुआ था? ये आनंद डिस्ट्रिक्ट में हुआ था, गुजरात में, आनंद गुजरात में। International conference on green hydrogen ये हुआ था न्यू दिल्ली में, बस इतना ध्यान रखिए। स्टार्टअप ट्वेंटी समिट ये हुआ था गुरुग्राम हरियाणा में। इसके बाद two day meeting of labour employment and secretaries of states and union territories ये हुआ था आगरा उत्तर प्रदेश में। एम्प्लॉयमेंट सेक्रेटरीज या फिर जो श्रम निदेशक होते हैं उनका सम्मेलन, राज्य, राज्यों के श्रम निदेशकों का सम्मेलन हुआ था आगरा उत्तर प्रदेश में। Third G twenty infrastructure working group की मीट हुई थी ऋषिकेश में उत्तराखंड में। फोर्थ और आखिरी मीट इसकी होगी खजुराहो में सितंबर में। वत्सल भारत नाम से एक संगोष्ठी का आयोजन किया गया था नई दिल्ली में और इसमें नौ राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों ने भाग लिया था, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, दिल्ली, चंडीगढ़, जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश। तो कौन इसमें नहीं शामिल हुआ ये पूछ सकते हैं कि वत्सल भारत में कौन शामिल नहीं हुआ था। तो इसमें कुल मिलाकर उद्देश्य ये था कि बाल कल्याण के प्रति, बाल संरक्षण के प्रति जागरूकता क्रिएट की जाए और उनके लिए चेन ऑफ एफर्ट्स लॉन्च किया जाए।
Bilateral meeting minister of state of law and justice Shri Ram Arjun Meghwal और जस्टिस ऑफ वियतनाम के बीच ये हुई थी, न्यू दिल्ली में हुई थी। ज़्यादा इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, इसको छोड़ सकते हैं। Free online training programme A I for Bharat 2.0 initiative शुरू किया है। Last year A I for Bharat लाया था यहाँ पर स्किल इंडिया के तहत ए आई फॉर भारत इनिशिएटिव में ए आई के बारे में प्रशिक्षण फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर स्टूडेंट्स को दिया जाता है। Twenty third Shanghai cooperation organisation यानी एस सी ओ की ये शिखर सम्मेलन हुई थी। तो ये twenty third S C O summit ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसका आयोजन दिल्ली में हुआ और इसमें वर्चुअल तौर पर कई सारे जो मतलब राष्ट्र हैं वो जुड़े, जैसे आठ मेंबर्स थे एस सी ओ के, अब ईरान भी इसमें शामिल हो गया, ईरान नाइन्थ मेंबर बन गया है और ईरान की मेंबरशिप इसी जो है भारत के टर्म में अप्रूव हुई है। भारत के पास इस, इस साल जो है मेज़बानी थी एस सी ओ की, तो भारत ने इसकी अध्यक्षता की, भारत ने इसकी मेज़बानी की S C O summit twenty third की। ये कब हुआ? चार जुलाई 2023 को। इंडिया ने पहली बार इस समिट को होस्ट किया था। ईरान जो है फुल टाइम मेंबर के रूप में इस मीटिंग में शामिल कर लिया गया है। और एस सी ओ का एक ट्रेडिशन होता है कि जो मतलब चेयरपर्सन स्टेट होता है वो एक गेस्ट कंट्री को बुलाता है। तो भारत ने गेस्ट कंट्री के रूप में किसको इन्वाइट किया था एस सी ओ समिट में? तुर्कमेनिस्तान को। ये बहुत ज़रूरी है, ये पूछा जा सकता है, ध्यान रखिएगा। और ईरान, बेलारूस और मंगोलिया को ऑब्जर्वर स्टेट्स के रूप में एस सी ओ समिट में इन्वाइट किया गया था। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। ए आई खतरों पर पहली बैठक ये यूके में हुई थी। ए आई के खतरों पर पहली बैठक ये हुई थी यूके में। इसमें एंटोनियो गुटेरेस ने कहा है कि संयुक्त राष्ट्र को 2026 तक युद्ध के लिए स्वचालित हथियारों में एआई के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने के लिए कानूनी रूप से बाध्यकारी समझौता पहले ही कर लेना चाहिए, क्योंकि एआई के पोटेंशियल सभी जानते हैं। छप्पनवीं आसियान फॉरेन मिनिस्टर्स की मीट हुई थी जकार्ता इंडोनेशिया में। आसियान की अध्यक्षता इस साल इंडोनेशिया के पास है, तो यहाँ पर सारी जो बैठकें होंगी उसको होस्ट कौन करेगा? इंडोनेशिया। सऊदी अरब एमिरेट्स को जो है, यानी सऊदी अरब को ऑफिशियली 51 कंट्री यहाँ पे माना गया है। फ्रेंडशिप और कोऑपरेशन ट्रीटी जो टीएसी होता है आसियान का, उसमें शामिल किया गया है। तो मतलब इनिशियली अगर आसियान में किसी को शामिल होना होता है तो वो टीएसी में ही शामिल होता है, फिर धीरे धीरे करके फुल टाइम सदस्यता हासिल करता है। BRICS urbanisation forum Durban South Africa में पहली बार ऐसा हुआ कि फिजिकल तौर पर ब्रिक्स अर्बनाइजेशन फोरम का यहाँ पे मीट हुआ था। ब्रिक्स कंट्रीज़ के स्टेक होल्डर्स ने इसमें फिजिकल तौर पर पार्टिसिपेट किया था। लास्ट ईयर भी ये हुआ था, लेकिन वो ऑनलाइन माध्यम से हुआ था। तो डरबन साउथ अफ्रीका में पहली बार प्रतिनिधियों की प्रत्यक्ष भागीदारी के साथ ब्रिक्स शहरीकरण मंच का आयोजन डरबन में किया गया। तो ये जरूरी है। इसकी थीम थी advancing urban resilience for sustainable cities. Startup twenty summit ये गुरुग्राम में हुआ था, बस यही ध्यान रखिए। समापन समारोह के अगले जी ट्वेंटी अध्यक्ष राष्ट्र ब्राजील को स्टार्टअप ट्वेंटी की आधिकारिक मसाल यहाँ पे सौंप दी गई थी। तो ध्यान रखना महत्वपूर्ण है कि जी ट्वेंटी जब भारत जो है मेंबर, मतलब ये रोटेशन के तहत किसको अध्यक्षता सौंपेगा? ब्राजील को, ये ध्यान रखिएगा। उसके बाद सातवां इंडिया मोबाइल कांग्रेस का आयोजन दिल्ली में हुआ था, ये हमेशा दिल्ली में होता है, और इसकी थीम थी इस बार global digital innovation, global digital innovation. इसके बाद है world's largest International temple convention expo, विश्व का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय मंदिर सम्मेलन और एक्सपो, ये वाराणसी में हुआ था, उत्तर प्रदेश में। वाराणसी के रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर में हुआ था और इसका उद्घाटन किया था आरएसएस संघ के संघ सर संघ संचालक मोहन भागवत ने। छब्बीसवीं वर्ल्ड माइनिंग कांग्रेस का आयोजन हुआ था ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में। बाईसवीं वर्ल्ड रिन्यूएबल एनर्जी कांग्रेस इसका आयोजन हुआ था कुआलालंपुर, मलेशिया में। इसकी थीम थी transition towards a carbon free future. ग्यारहवीं association of world election bodies की कार्यकारी बैठक हुई थी कार्टिजिना, कोलंबिया में। ये जो निकाय है इसमें एक एक सौ उन्नीस ये सदस्य हैं, बीस क्षेत्रीय संघ या संगठन और सहयोगी सदस्य हैं। ये दुनिया भर के जो इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज़ हैं उनका ये समूह है कुल मिलाकर के। जैसे भारत में चुनाव आयोग है तो ऐसे ही अन्य राष्ट्रों में जो भी होते हैं इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज़, वो सब इसमें सदस्य राष्ट्र के रूप में, सदस्य मतलब ऑर्गेनाइजेशन के रूप में मौजूद हैं। जैसे इस कार्यकारी बैठक में भारतीय निर्वाचन आयोग की तरफ से जो तीन सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल गया था उसका नेतृत्व किया था हमारे सीईसी राजीव कुमार ने। आगे हम लोग बढ़ते हैं जी ट्वेंटी वैश्विक खाद्य नियामक शिखर सम्मेलन, इसका आयोजन हुआ था न्यू दिल्ली में। पहली बार इस कॉन्फ्रेंस का आयोजन रोम इटली से बाहर हुआ था, जरूरी है, यह आ सकता है एग्जाम में। इक्यानवेवीं meeting international commission on large dams, ये हुआ था गॉथेनबर्ग में, स्वीडन में। गॉथेनबर्ग स्वीडन, इसमें भारत की तरफ से एनएचपीसी लिमिटेड ने पार्टिसिपेट किया था मीटिंग में, एनएचपीसी लिमिटेड। पचासवीं जीएसटी परिषद की बैठक हुई थी, इसमें कुछ निर्णय लिए गए, जैसे कैंसर के लिए जो दवाई है उस पर जीरो परसेंट जीएसटी लगेगा, जीरो स्लैब में डाला गया। जो कसिनो है, हॉर्स रेसिंग है, ऑनलाइन गेमिंग है, उसमें अट्ठाईस परसेंट जीएसटी लगाने का यहाँ पर फैसला लिया गया था, जिसको काफ़ी सारे लोगों ने क्रिटिसाइज भी किया इस तरीके से। जीएसटी परिषद की अध्यक्षता कौन करता है, इसका आंसर जो है आप जल्दी से कमेंट करके बताइए। ग्लोबल फार्मास्यूटिकल क्वालिटी समिट का आयोजन हुआ था मुंबई में और इसमें कुछ स्टैट बताए गए थे कि भारत जैसे जो भी जेनरिक दवाई हैं उसका 20 परसेंट स्टेक होल्ड किए हुए 20 परसेंट जेनरिक दवाई भारत से जाती हैं। 60 परसेंट जो वर्ल्ड वैक्सीन जो प्रोड्यूस हो रही हैं, 60 परसेंट वर्ल्ड वैक्सीन जो प्रोड्यूस हो रही हैं वो भारत में बनती हैं, ठीक है। तो ये सब स्टैट्स बताए गए थे। भारत को फार्मेसी ऑफ द वर्ल्ड कहा जा रहा है, pharmacy of the world. Global liveability index economist intelligence unit के द्वारा आता है। इसमें जो लिवेबल सिटीज़ हैं उनको टॉप रैंक दी जाती है, जो कम लिवेबल हैं यानी कि जो रहने योग्य कम है उनको नीचे की रैंक दी जाती है। तो वियना ऑस्ट्रिया ये मोस्ट लिवेबल इनके द्वारा बताया गया है। फिर कोपनहेगन डेनमार्क में सेकंड पर, मेलबर्न ऑस्ट्रेलिया का शहर इसको थर्ड पर रखा है। और भारत के शहर जैसे इसको एक सौ इकतालीसवें स्थान पर, न्यू दिल्ली को, चेन्नई को एक सौ चवालीसवें पर, एक सौ सैंतालीस पर अहमदाबाद को, एक सौ अड़तालीस पर बेंगलुरु को। यही शहर ज़्यादातर भारत के शामिल होते हैं लिवेबल सिटीज़ की लिस्ट में। आप इसमें टॉप टू जरूर ध्यान रखिएगा और भारत के कौन से शहर शामिल हैं ध्यान रखिएगा। रैंकिंग चाहे तो आप इग्नोर भी कर सकते हैं।
हैनले का नया पासपोर्ट इंडेक्स आ चुका है, अपडेटेड वाला। ये एक बार जुलाई में अपडेट करते हैं और एक बार जनवरी में अपडेट करते हैं। तो जुलाई अपडेट के अनुसार पासपोर्ट रैंकिंग में शीर्ष पर है सिंगापुर, फिर सेकंड पर जर्मनी और इटली और स्पेन, तीनों संयुक्त रूप से हैं। थर्ड पर ऑस्ट्रिया, फिनलैंड, फ्रांस, जापान है और अंतिम स्थान पर अफगानिस्तान है। भारत का स्थान इसमें अस्सीवां है टोगो और सेनेगल के साथ। ठीक, इसके बाद आ जाते हैं list of great immigrants of year 2023। कॉर्डेंज कॉर्पोरेशन के द्वारा बताया गया है कि ग्रेट इमिग्रेंट्स की सूची में अजय पाल सिंह बंगा को फोर्थ स्थान पर रखा गया है, जो कि न्यूली अपॉइंटेड विश्व बैंक के चेयरपर्सन या फिर अध्यक्ष हैं। चेयरमैन नहीं, एक्चुअली अध्यक्ष को वर्ल्ड बैंक में प्रेसिडेंट बोलते हैं, तो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट है अजय पाल सिंह बंगा। पैंतीस लोगों की सूची में अजय पाल सिंह बंगा को फोर्थ पर रखा गया है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशंस नेटवर्क और डबलिन यूनिवर्सिटी प्रेस द्वारा जारी की गई है। इसमें टॉप पर है फिनलैंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मामले में, सेकंड पर स्वीडन है, फिर थर्ड पर डेनमार्क है। भारत का स्थान इसमें है एक सौ बारहवां, ठीक है, एक सौ बारहवां। इंडिया की रैंक एक सौ इक्कीसवीं थी 2022 में, इंडिया की रैंक थोड़ी सुधरी है, अब 112 नंबर पर आ चुका है इंडिया सस्टेनेबल डेवलपमेंट रिपोर्ट 2023 में। अब आप कुछ लोग पूछते हैं कि पड़ोसी देशों की रैंकिंग ध्यान रखनी है कि नहीं रखनी है। आप ये ध्यान रखिए कि कौन भारत से आगे कौन भारत से पीछे है। जैसे अगर हम देखें बांग्लादेश की रैंक अच्छी है भारत से, नेपाल की भी रैंक अच्छी है, श्रीलंका की भी अच्छी है, चाइना की भी, भूटान की भी, बस पाकिस्तान की रैंक भारत से खराब है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के मामले में। उसके बाद आ जाते हैं सेवनटीन्थ ग्लोबल पीस इंडेक्स। ये शांति सूचकांक आ चुका है, institute for economics and peace के द्वारा जारी किया जाता है। भारत का स्थान इस पर एक सौ छब्बीसवां है, ठीक है। भारत का स्थान एक सौ पैंतीसवां था 2022 में, तो इंडिया की रैंक यहाँ पर थोड़ी सुधरी है। भारत की रैंक है एक सौ छब्बीसवीं। और सब सर्वाधिक जो है शांति वाले राष्ट्र कौन से हैं? टॉप पर आइसलैंड, फिर सेकंड पर डेनमार्क, फिर थर्ड पर आयरलैंड। तो आइसलैंड जो है ये शांति सूचकांक में टॉप पर है और फिनलैंड आपका सस्टेनेबल डेवलपमेंट में टॉप पर है। विश्व में सर्वाधिक शांति वाला क्षेत्र कौन सा है? यूरोप का क्षेत्र, ध्यान रखिएगा, ठीक है, Europe. Most peaceful region in the world Europe. Least peaceful country कौन है? अफगानिस्तान, इनके हिसाब से ऑब्वियसली। मिलिट्री स्ट्रेंथ रैंकिंग ये आई है ग्लोबल फायर पावर के मामले में। ग्लोबल फायर पावर के मामले में टॉप पर है अमेरिका, फिर रशिया, फिर चाइना, फिर भारत। भारत जनरली फोर्थ पर ही आता है इन तीनों के बाद, तो भारत जो फायर पावर की रैंकिंग में फोर्थ पर है। इसके बाद आ जाते हैं ऊर्जा संक्रमण सूचकांक पर। एनर्जी ट्रांजिशन इंडेक्स WEF का जो आता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का, काफ़ी ज़रूरी इंडेक्स ये भी होता है। तो भारत को रैंक इसमें दिया गया है सड़सठवां, सिक्सटी सेवन्थ, एक सौ बीस कंट्रीज में से भारत की रैंक है सड़सठवीं। टॉप पर स्वीडन है इसमें, सेकंड पर डेनमार्क है, थर्ड पर नॉर्वे है। टॉप इसमें ध्यान रखिएगा एटलीस्ट, और भारत की रैंक इसमें सिक्सटी सेवन्थ है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का ये है energy transition index. Third export preparedness index report 2022 की आ चुकी है, ठीक है। तो इसमें पहले तो राज्यों को कैटेगरी वाइज रखा है कि बड़े राज्य हैं, तटीय राज्य हैं, फिर केंद्र शासित प्रदेश हैं, फिर स्थलबद्ध राज्य हैं, फिर पहाड़ी या हिमालयी श्रेणी में आने वाले राज्य हैं, और वैसे ओवरऑल रैंकिंग भी दी गई है। इसमें चार पिलर्स का यूज़ किया गया है। नीति स्तंभ, ठीक है, यानी कि पॉलिसी पिलर, बिजनेस इकोसिस्टम, निर्यात पारिस्थितिकी तंत्र यानी कि एक्सपोर्ट इकोसिस्टम, और निर्यात प्रदर्शन।
तो इसमें अगर आप देखें तो बड़े या तटीय राज्यों में टॉप पर है तमिलनाडु इसमें, और केंद्र शासित प्रदेशों में टॉप पर है और या फिर छोटे राज्यों में टॉप पर है गोवा। फिर सेकंड पर जम्मू है, स्थलबद्ध की श्रेणी में टॉप पर है हरियाणा, और स्थलबद्ध में उत्तर प्रदेश आता है तो उत्तर प्रदेश स्थलबद्ध के मामले में यानी लैंड लॉक्ड स्टेट के मामले में थर्ड पर है। और पहाड़ी और हिमालयी श्रेणी में टॉप पर है उत्तराखंड। सौ में से उत्तराखंड को स्कोर मिला है 59.13, ठीक। उत्तर प्रदेश जो है किस स्थान पर है? उत्तर प्रदेश ओवरऑल जो है सातवें स्थान पर है। उत्तर प्रदेश का स्कोर है 61.13। गौतम बुद्ध नगर जिले ने देश के शीर्ष नौ निर्यात जिलों में से नौवां स्थान हासिल किया है। टॉप एक्सपोर्ट डिस्ट्रिक्ट में से नाइन्थ पर है। टॉप टेन एक्सपोर्ट डिस्ट्रिक्ट में से नाइन्थ पर गौतम बुद्ध नगर है। 2021 में उत्तर प्रदेश को छठे स्थान पर रखा गया था एक्सपोर्ट के मामले में, और उत्तर प्रदेश इस समय ओवरऑल मतलब इस वाली रैंकिंग में, लेटेस्ट रैंकिंग में सेवन्थ पर आ चुका है, ठीक है। उत्तर प्रदेश पूर्ण निर्यात व्यापार मूल्य के मामले में देश में कुल मिलाकर पाँचवें स्थान पर है। ओवरऑल रैंक इसकी सातवीं है, ठीक है। तो ये यहाँ पर इंग्लिश मीडियम में भी लिखा हुआ है, ये बहुत ज़रूरी है, ये आपके एग्जाम में आना ही आना है, ध्यान रखिए, ठीक। नीति आयोग के जितने भी इंडेक्स होते हैं वो आते ही हैं एग्जाम में। फिर top electronics exporting states of India, electronics export के मामले में कौन सा स्टेट टॉप पर है, तो उसमें भी तमिलनाडु टॉप पर है। फिर सेकंड पर उत्तर प्रदेश है, ये बहुत ज़रूरी है, ये पॉइंट आप मेंस में भी मेंशन कर सकते हैं ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के मामले में, या फिर ईज ऑफ डूइंग बिजनेस या उत्तर प्रदेश के एक्सपोर्ट में, या फिर उत्तर प्रदेश का स्थान क्या है भारत के विकास में, तब ये आंकड़े आप मेंशन कर सकते हैं मेंस में भी। फ्यूचर यूनिकॉर्न इंडेक्स आया है हुरून रिसर्च इंस्टीट्यूट और एएसके प्राइवेट वेल्थ के द्वारा। सर्वाधिक यूनिकॉर्न वाले तीन भारतीय शहर हैं बेंगलुरु, दिल्ली और मुंबई। और यूनि भारतीय यूनिकॉर्न के मुख्यालय जो विदेशों में है, अमेरिका में भारतीय यूनिकॉर्न के हेडक्वार्टर सबसे ज़्यादा हैं, फिर सिंगापुर में, फिर यूके में, ठीक है। इतना ही आंकड़ा यहाँ पे ज़रूरी है। फिर वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जो कि अंकटाड के द्वारा जारी की जाती है, आ चुकी है। उसमें कई बार यही पूछ लेते हैं कि इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट कौन जारी करता है, तो अंकटाड। रिपोर्ट की थीम है investing in sustainable energy for all. इसमें बताया गया है कि प्रत्यक्ष विदेशी निवेश अंतर प्रवाह के मामले में, यानी कि सबसे ज़्यादा एफडीआई अट्रैक्ट करने वाले शीर्ष तीन राष्ट्र कौन से हैं? अमेरिका सबसे पहले, फिर चाइना, फिर सिंगापुर, आठवें स्थान पर भारत है। तो भारत एफडीआई इनफ्लो के मामले में एट्थ पर है ओवरऑल, और एफडीआई आउटफ्लो के मामले में उत्तर मतलब इंडिया जो है पच्चीसवें स्थान पर है, ठीक। वर्ल्ड रिचेस्ट सिटीज़ की लिस्ट आई है हेनले पार्टनर्स के द्वारा। रिचेस्ट सिटी बताया गया न्यूयॉर्क को, फिर टोक्यो को और लंदन को फोर्थ पर। रिचेस्ट सिटीज़ की लिस्ट में सबसे अच्छी रैंक मुंबई की है, पूरे विश्व में इक्कीसवें स्थान पर है। बस इतना ही ज़रूरी है। फिर उसके बाद list of most valuable companies, most most valuable companies की लेटेस्ट लिस्ट में रिलायंस टॉप पर है, एचडीएफसी सेकंड पर है, टीसीएस थर्ड पे है। इसके बाद trade in services for growth, World Bank और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा ये रिपोर्ट जारी की गई है, यही ध्यान रखिए, trade in services growth report.
इस रिपोर्ट में कहा गया है कि चार देशों की अर्थव्यवस्था मेजर सर्विसेज एक्सपोर्टर और इंपोर्टर्स के रूप में उभरी है। चौथे स्थान पर इंडिया है, फ़र्स्ट पर चाइना है, सेकंड पर हांगकांग है। सर्विस सर्विस प्रोवाइडर्स इकोनॉमी की ये सूची है। Global multi dimensional poverty index ये आ चुका है 2023 का, United Nations development programme UNDP का और Oxford poverty and human rights development initiative के द्वारा जारी किया जाता है। कुछ महत्वपूर्ण आंकड़े इन लोगों ने दिए हैं, इसको देख लेते हैं। जैसे इसमें बताया गया है कि 415 मिलियन लोग जो हैं भारत से 15 वर्षों में पॉवर्टी से बाहर आए हैं। गरीबी रेखा से 415 मिलियन लोग बाहर आए हैं भारत में 2005-6 की तुलना में अगर हम 2019 से 21 के बीच तुलना करें तो। इसमें आंकड़ा दिया गया कि 2005-6 में अगर हम देखें तो कितने गरीब लोग भारत में हुआ करते थे। चौंसठ दशमलव पाँच करोड़ गरीब हुआ करते थे। पंद्रह सोलह में ये संख्या पहुँच गई सैंतीस करोड़ गरीब कम हुए और अब भारत में गरीब लोग रह गए हैं, मल्टी डायमेंशनली पुअर लोग रह गए हैं, यानी बहुआयामी रूप से गरीब लोग रह गए हैं तेईस करोड़। तो ये आंकड़ा यहाँ पे दिया गया है। एडीआर और नेशनल इलेक्शन वॉच ने एक सूची जारी की थी कि भारत में जितने चार हज़ार एक सिटिंग विधायक जो इस समय है उसमें चौ चौ चवालीस परसेंट जो हैं ये हत्या, बलात्कार आदि मामलों के आरोपों में जो है मतलब ट्रायल फेस कर रहे हैं हमारे विधायक, लेजिस्लेटर्स, एमएलए। ध्यान रखिएगा यहाँ पर एमएलए की बात हो रही है, तो सारे स्टेट्स यूटीज़ में अगर हम देखें चार हज़ार एक विधायकों में से करीब मतलब चवालीस फीसदी नेता हत्या, बलात्कार जैसे गंभीर मामलों के आरोपों का सामना कर रहे हैं। अट्ठाईस स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबलीज, दो केंद्र शासित प्रदेशों के जो लेजिस्लेटर्स हैं उनको अगर काउंट करके चार हज़ार तैंतीस विधायकों में से चार हज़ार एक को शामिल किया गया था इस सर्वे में और केरल से सर्वाधिक सत्तर फीसदी विधायकों के खिलाफ केस दर्ज है, ये इसमें आया था। जीडीपी पर गोल्डमैन सैक्स ने अपना एक रिपोर्ट दी है, उन्होंने कहा है कि दो हज़ार पिछहत्तर तक भारत की जीडीपी पार कर जाएगी किसको, अमेरिका को, और केवल चाइना भारत से आगे रहेगा। तो चाइना इनका मानना है आगे निकल जाएगा फर्स्ट पर, इंडिया आ जाएगा सेकंड पर और अमेरिका जो है थर्ड पर जा सकता है दो हज़ार पिछहत्तर तक। तो लॉन्ग टर्म इन्होंने बताया है जीडीपी के मामले में भारत अमेरिका को पीछे छोड़ सकता है। Second multi dimensional poverty index NITI Aayog का भी आ चुका है। एक्चुअली अभी मैंने जो गरीबी के आंकड़े बताए थे भारत में 2005-6 में, 2015-16 में और 2019-21 के बीच, वो आंकड़े जो है ये नीति आयोग के मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में आए थे, जो है ध्यान रखिएगा यूएनडीपी के मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में नहीं आए थे, ठीक है, वहाँ पे करेक्शन करेंगे, वो जो बाद में बताना था मैंने पहले ही बता दिया आपको। ये जो आंकड़े हैं ये global multi dimensional poverty index में नहीं आए थे, ये इंडिया के नीति आयोग द्वारा बताए गए मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में ये आंकड़े आए थे। तो ये यहाँ से हटा करके आप यहाँ समझिए कि यहाँ बताए गए हैं। तो नीति आयोग के मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी इंडेक्स में जो आंकड़े मैंने बताया वो तो है ही, साथ इसमें बताया गया है कि 2015-16 से 19-21 के बीच नंबर ऑफ़ पर्सन जो मल्टी डायमेंशनल पॉवर्टी में निवास कर रहे थे उनमें कमी आई है, ठीक है। चौबीस दशमलव आठ पाँच प्रतिशत भारत की आबादी 2015-16 में मल्टी डायमेंशनली पुअर थी, अब भारत की आबादी कुल 14.96 परसेंट मल्टी डायमेंशनली पुअर रह गई है। और सर्वाधिक लोग जो गरीबी की इंसिडेंट से बाहर आए हैं उनमें से टॉप पर है उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक लोग इस अवधि में 15-16 से लेकर उन्नीस इक्कीस उन्नीस इक्कीस के बीच गरीबी से बाहर आए हैं। आप सोच रहे होंगे उन्नीस बीस लिखना चाहिए, इसमें इक्कीस क्यों लिखा, कोविड का ईयर इसमें काउंट नहीं कर रहे हैं। गरीबी रेखा से सबसे अधिक लोग जो उभरे हैं वो उत्तर प्रदेश से हैं, और फिर इसमें आता है बिहार, फिर मध्य प्रदेश, फिर ओडिशा और फिर राजस्थान। अगर परसेंटेज वाइज देखें सर्वाधिक लोग जो गरीबी रेखा से बाहर आए हैं वो कहाँ पे देखने को मिला है, बिहार में। पांचवा survey on digital and sustainable business facilitation, ये यूएनएसकैप के द्वारा किया गया था। इसमें कहा गया कि भारत कागज रहित व्यापार जैसे प्रमुख क्षेत्रों में 100 परसेंट का स्कोर हासिल करता है इनकी रिपोर्ट में। भारत दक्षिण एशिया यानी साउथ एशिया क्षेत्र के सभी देशों में से सर्वाधिक प्रदर्शन करने वाला देश भी बन चुका है। भारत के मौसम विभाग ने, इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने एक हीट इंडेक्स जारी किया है एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे। इसमें इंडेक्स बताता है कि कहाँ पर जो है हीट ज़्यादा है, कहाँ पे कम है, काफ़ी सारे फैक्टर्स को कैलकुलेट करके। सफायर जुबली यहाँ पर फर्स्ट जीएसआई सर्वे जो सियाचिन ग्लेशियर का किया गया था उसको मनाया गया। सफायर सफायर जुबली का मतलब होता है साठ साल पूरे होना, एक्चुअली पैंसठ होता है। अगर उन्नीस सौ अट्ठावन से कैलकुलेट करें तो पैंसठ साल हो गए हैं, जिसको सफायर जुबली कहा जाता है। तो पैंसठ साल पहले सियाचिन ग्लेशियर का जीएसआई सर्वे किया गया था और इसमें कहा गया था कि जो क्लेम किया जाता है कि पाकिस्तान के नियंत्रण में ग्लेशियर है, शुरुआत से ऐसा नहीं है। अब आ जाएंगे हम लोग mcq सेक्शन पर। पहला क्वेश्चन यहाँ पर डिजिटल क्लॉक के बारे में है। डिजिटल क्लॉक जो है सभी हाई कोर्ट कॉम्प्लेक्सेस में लगाई गई हैं। ये एक इलेक्ट्रॉनिक साइनेज सिस्टम है जिसमें कई सारी इन्फॉर्मेशन रिवील की जाएगी। कोर्ट रिलेटेड जो की पैरामीटर्स होते हैं और जो अवेयरनेस वहाँ पे होनी चाहिए लोगों को कोर्ट विजिट करते समय, इंपॉर्टेंट डेटा जैसे केस कितने लिस्ट किए गए, कितने निपटाए गए, इस साल ये सब डेटा होता है। तो डिजिटल क्लॉक के बारे में पहला स्टेटमेंट ही करेक्ट है, सेकंड स्टेटमेंट भी करेक्ट है। आंसर यहाँ पर हो जाएगा C, one and two both correct. Digital clock के बारे में डिजिटल क्लॉक सबसे पहले कहाँ पे लगाई गई थी? गुजरात हाई कोर्ट में। भारत की पहली डिजिटल क्लॉक का उद्घाटन गुजरात हाई कोर्ट में किया गया था लास्ट ईयर जनवरी 2022 में। ओएनजीसी विदेश लिमिटेड एक इंडियन जो पीएसयू है, ये रीस्टार्ट करने को सोच रहा है हाइड्रोकार्बन एक्सप्लोरेशन ब्लॉक जो एक एग्रीमेंट के तहत इराक से हमने खरीदे थे, वहाँ पर लगातार हम अपने ऑपरेशंस कर नहीं पाए हैं, तो उसको फिर से रिज्यूम करने की सोच रहा है ओएनजीसी विदेश लिमिटेड। तो इराक में लगातार एग्रीमेंट के बाद कुछ वहाँ पे समस्याएं बनी रही और उसका हम लोग यूज़ नहीं कर पाए, तो फिर से इसको एग्रीमेंट को रिज्यूम करने की बातें हो रही हैं। Indian Institute of Technology IIT Delhi ने एक डिज़ाइन किया है एआई फ्रेमवर्क ओस्टियो एचआर नेट नाम से। सेकंड स्टेटमेंट है। स्टेटमेंट एक्चुअली रॉन्ग है क्योंकि हमने देखा आईआईटी गुवाहाटी ने AI based framework osteo H R net शुरू किया है, जिससे कि आर्थराइटिस की जांच की जा सकेगी। आर्थराइटिस कितना गंभीर है इसकी ऑटोमेटेड एनालिसिस की जा सकेगी एक्सरे इमेजेस के थ्रू, जिससे पता चल सके कि आर्थराइटिस जो हुआ है पेशेंट को, खासकर घुटने का आर्थराइटिस, वो कितना गंभीर है और उसका कैसे इलाज किया जा सकता है। तो सेकंड स्टेटमेंट करेक्ट है, आईआईटी यहाँ पे गुवाहाटी होना चाहिए, आईआईटी दिल्ली यहाँ पे गलत लिखा हुआ है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट इसमें करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, तो इसमें आंसर हो जाएगा B, second only B. Israel में अपना दूतावास कौन खोलेगा? पहला एम्बेसी खोलेगा फिजी इसराइल में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, फिजी। राष्ट्रीय पोषण सप्ताह के बारे में क्या सही ध्यान रखिएगा, यहाँ पर पोषण की नहीं बात हो रही है, यहाँ पर बात हो रही है पोषण की। तो पोषण सप्ताह जो है ये किससे बनाया था? श्रीलंका ने मैंने मनाया था इकतीस मई 2023 से 6 जून 2023 तक। महोत्सव जो है ये वहाँ पे जो तीन नगर हैं पवित्र नगर, उनके आसपास मनाया गया था श्रीलंका में, सही है। 236 ईसा पूर्व में सम्राट अशोक की स्मृति में मनाया जाता है, ये यहाँ पे लिखा हुआ है जो कि रॉन्ग है। इसमें ये किस स्मृति में मनाया जाता है? तो जो 236 ईसा पूर्व में सम्राट अशोक के पुत्र अरहत महिंदा द्वारा श्रीलंका में बौद्ध धर्म के प्रचार की स्मृति में ये मनाया जाता है फेस्टिवल, नेशनल पोषण वीक। तो हमारा आंसर इसमें हो जाएगा only three. Third statement incorrect है, बाकी दोनों सही है, सी यहाँ पे सही है। इनमें से किस बैंक ने अपना नया लोगो जारी किया है? तो नया लोगो जारी किया है येस बैंक ने, option number B, Yes bank. इसके बाद जून 2023 में निम्नलिखित में से किसने राइका में जम्मू कश्मीर और लद्दाख हाईकोर्ट की नई बिल्डिंग की आधारशिला रखी है? तो नई बिल्डिंग की आधारशिला रखी जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने, ऑप्शन नंबर सी। आगे बढ़ेंगे हम लोग। निम्नलिखित में से किस राज्य ने जून 2023 में अपने सूचना प्रौद्योगिकी विभाग का नाम बदलकर डिजिटल प्रौद्योगिकी और शासन विभाग यानी कि डिजिटल टेक्नोलॉजीज और गवर्नेंस डिपार्टमेंट रखा है? तो ऐसा करने का काम किया हिमाचल प्रदेश ने, option number B, Himachal Pradesh B. किस शहर की ट्रैफिक पुलिस ने 14 जून को एक नो हॉन्किंग डे बनाया था? तो ये मुंबई ट्रैफिक पुलिस ने बनाया था, ऑप्शन नंबर बी, कि लोग हॉर्न नहीं बजाएंगे, ठीक है, हॉर्न बजाने को हॉन्क कहा जाता है इंग्लिश में। तो आखिरी बार ऐसा अभियान 17 साल पहले चलाया था, एक बार फिर से मुंबई में नो हॉन्किंग डे ये मनाया गया था, ये चलाया गया था अभियान। इसराइल ने यातायात की भीड़ को कम करने के लिए जून 2023 में अपने वहाँ की पहली स्वायत्त उड़ान टैक्सी परीक्षण किया, यानी कि first autonomous flying taxi solution यहाँ पे उन्होंने खोजा है। ऑप्शन नंबर ए, मतलब ये पहला स्टेटमेंट करेक्ट है इस क्वेश्चन का। First Indian Institute of Technology campus outside India ये जंजीबार तंजानिया में खुलेगा, आईआईटी मद्रास में हम बात कर चुके हैं, सही है, आंसर सही हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. 22 से 24 सितंबर 2024 तक विश्व की सबसे बड़ी बाइक रेसिंग प्रतियोगिता मोटो जीपी 2023 कहाँ पे होगी? ये बुद्ध इंटरनेशनल सर्किट में होगी, ग्रेटर नोएडा उत्तर प्रदेश में, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है। भारत मोटे अनाज यानी श्री अन्न का सबसे बड़ा उत्पादक है इस समय, निर्यात के मामले में कौन से स्थान पर है? तो भारत निर्यात के मामले में अभी सेकंड पर है, भारत फर्स्ट पर आना चाहता है, आंसर यहाँ पर सी होगा।
तो भारत जो है ये तीसरे स्थान पर ना होकर दूसरे स्थान पर है श्री अन्न के निर्यात के मामले में। प्रोडक्शन के मामले में तो पहले स्थान पर है, उत्पादन के मामले में, लेकिन निर्यात के मामले में भी दूसरे स्थान पर है। भारत जल्द ही पहले स्थान पर आने के लिए प्रयास कर रहा है और नई नई मिलेट्स की प्रजातियां खोजी जा रही हैं। 2023 जो है इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स के रूप में मनाया जा रहा है, लगातार आपको पता होना चाहिए। सहकारिता मंत्रालय ने C R C S Sahara refund portal शुरू किया है। सहारा में जिसके पैसे फंसे हैं, चार जो मतलब अंग है सहारा के, उसमें से किसी भी में भी इन्वेस्ट किया है, आपको पैसा नहीं मिला है तो आप उसमें रिफंड के लिए क्लेम करेंगे। पाँच हज़ार करोड़ रुपए का रिफंड इनिशियल फेज में किया जाएगा, फिर धीरे धीरे रिफंड यहाँ पे किया जाना है। कुल मिलाकर तीस हज़ार करोड़ रुपए का रिफंड किया जाना है। इसमें कहा गया है कि क्लेम करने के पैंतालीस दिवस के बाद अगर उनका क्लेम जेन्युइन है तो पैसा मिलेगा। शुरुआत में हालांकि दस हज़ार देने की बात कर रहे हैं, जो कि कहीं नहीं बताया गया है। खैर, जितने जानकारी यहाँ पे जरूरी है वो दी है, यहाँ पे सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं, आंसर सही हो जाएगा डी। अच्छा, सबसे बड़ी बात जो है हमारे एग्जाम पूछ सकते हैं कि सी आर सी एस ये फंड जो है ये किस मंत्रालय ने शुरू किया है, तो इसका आंसर आप मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन लगाएंगे। रिफंड वगैरह देखकर जनरली हम लोग का दिमाग जाता है मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस पर, लेकिन मिनिस्ट्री ऑफ कोऑपरेशन आप अपने एग्जाम में सही लगाएंगे। 21 से 25 सितंबर 2023 तक Uttar Pradesh international trade show के पहले संस्करण का आयोजन कहाँ पे किया जाएगा, तो इसका आयोजन होगा ग्रेटर नोएडा में, option number A Greater Noida में। अगला प्रश्न है, जुलाई 2023 में भारत के प्रधानमंत्री ने किस देश में मास्टर्स की पढ़ाई करने वाले भारतीय छात्रों के लिए पाँच साल का वर्क वीज़ा देने की घोषणा की है? तो फ्रांस में बास्टिल डे परेड विजिट के दौरान फ्रांस में घोषणा की थी पीएम मोदी जी ने कि five year work visa for Indian students pursuing master in France. तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी फ्रांस। कास प्लेट्यू जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है, किस स्टेट या यूटी में, जिसमें एक यूनिक इन्वायरमेंटल फीचर्स हैं और इसका कल्चरल सिग्निफिकेंस है। तो ये लोकेटेड है कास प्लेट्यू, कास प्लेट्यू आपका महाराष्ट्र में। कास पठार आरक्षित वन भारत के महाराष्ट्र के सतारा डिस्ट्रिक्ट में एक कह सकते हैं पिक्चर पिक्चरिक या फिर मनोरम पठार है, यानी कि देखने लायक है। ई सारस मोबाइल एप्लीकेशन के बारे में बताना है क्या सही है। ई सारस मोबाइल ऐप को दीनदयाल अंत्योदय योजना राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन यानी कि ग्रामीण विकास मंत्रालय ने जारी किया है, ये सही है पहला स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट कह रहा है कि यह ऐप स्व सहायता समूह यानी कि सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की विमेन द्वारा बनाए गए उत्पादों के विपणन को मजबूत करने के लिए जारी किया गया है। तो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की महिलाएं जो प्रोडक्ट्स बनाती हैं उनकी मार्केटिंग करने का काम आएगा और वोकल फॉर लोकल की थीम को ये प्रमोट करने वाला है। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है, आंसर सही हो जाएगा डी। ई सारस ऐप के बारे में डी। स्प्रैटली आइलैंड समूह जो उत्तर के उत्तर पूर्वी भाग के दक्षिण चीन सागर में स्थित एक विवादास्पद क्षेत्र सेकंड थॉमस शोल के पास एक घटना हुई है। किन दो देशों के बीच तनाव यहाँ पे बढ़ गया था? सेकंड थॉमस शोल के पास तनाव बढ़ा था चाइना और फिलीपींस के बीच, China and Philippines, option number B. इसमें अगर हम देखें तो ये स्प्रैटली आइलैंड है, यहाँ पे साउथ चाइना सी में स्प्रैटली आइलैंड है। तो स्प्राइटली आइलैंड जो है इसके नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट में यहाँ पे करीब जो है घमासान देखने को मिला था, चाइना और फिलीपींस के बीच टेंशन पड़ गई थी। देखिए स्प्रैटली आइलैंड जो है ये विवादास्पद आइलैंड है, ठीक है। स्प्रैटली आइलैंड को कौन कौन से देश के क्लेम कर रहे हैं? इसका पहला कंटेंडर है यहाँ पे वियतनाम, और चाइना तो आपको पता है कब्जेबाजी की आदत, ये सेकंड कंटेंडर है और ये बहुत वेहमेंटली जो है मतलब दृढ़ता से क्लेम करते हैं कि इनका पार्ट है, इनकी बाउंड्री में आता है, इनके वाटर्स में। फिलीपींस के पास पड़ता है तो फिलीपींस भी इसमें क्लेम करता है। तो तीन कंटेंडर हैं स्प्रैटली आइलैंड पर कब्जे के लिए, चाइना, वियतनाम और फिलीपींस। July 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार द्वारा मलेरिया और डेंगू जैसे मच्छरों से होने वाली बीमारियों से निपटने के लिए राज्य के जल निकायों में गैम्बूसिया फ़िश का इस्तेमाल किया गया था? गैम्बूसिया फ़िश को मस्कीटो फ़िश कहा जाता है, जो कि मस्कीटो के लार्वा पर फ़ीड करती है। तो जो है आंध्र प्रदेश की सरकार ने अपने यहाँ के जल निकायों में गैम्बूसिया फ़िश मंगवा करके छोड़ी है। गैम्बूसिया फ़िश यहाँ की नहीं है, गैम्बूसिया फ़िश दक्षिण पूर्वी अमेरिका में पाई जाती है और मच्छरों से निपटने के लिए कई बार जल निकायों में इनका प्रयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से P W R S one नामक जो गेहूँ की प्रजाति है जिसमें स्टार्च कंटेंट कम होता है, ये किसने विकसित की है? पंजाब एग्रीकल्चरल यूनिवर्सिटी लुधियाना ने। Option number C, Punjab agricultural university Ludhiana. Bharat ने अमेरिकी डॉलर पर निर्भरता को कम करने, क्षेत्रीय मुद्रा और व्यापार को मजबूत करने के उद्देश्य से किस पड़ोसी देश के साथ रुपए में व्यापार करना शुरू कर दिया है? तो ये शुरू किया है बांग्लादेश के साथ, option number C. Bangladesh Bharat के साथ रुपए में व्यापारिक लेन देन करने वाला उन्नीसवां देश बन चुका है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका गलत है? July 2023 में मेटा ने ट्विटर को टक्कर देने के लिए थ्रेड्स नामक एक ऐप लॉन्च किया था। ये सही है, सभी ने अकाउंट भी बनाया था इसमें ट्रेंडबाजी में, लेकिन अब यूज़ नहीं करता कोई ज़्यादा उसको, इंस्टा यूज़ करते हैं ज़्यादातर। नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से गुजरात के अहमदाबाद में अक्षर रिवर क्रूज का अनावरण किया था। ठीक है, अक्षर रिवर क्रूज का अनावरण किया था अहमदाबाद में। प्रसिद्ध ऑस्ट्रियाई कलाकार गुस्ताव क्लिमेंट क्लिम्ट की अंतिम लेडी विद अ फ़ैन शीर्षक वाली पेंटिंग लंदन में 108 मिलियन डॉलर में नीलाम हुई थी। तो तीनों स्टेटमेंट ये सही है, इनकरेक्ट कोई भी नहीं है, आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा डी। तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है, इनकरेक्ट कोई भी नहीं है। एक्चुअली एक स्टेटमेंट इसमें इनकरेक्ट है, यहाँ पे मिस्टेक हो गई। मोदी जी ने नहीं, अमित शाह जी ने इसको जो है अनएबल किया है। तो पहला स्टेटमेंट करेक्ट है, सेकंड इनकरेक्ट है, थर्ड करेक्ट है। तो इसमें अगर हम देखें तो सेकंड स्टेटमेंट इसमें इनकरेक्ट है, तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा बी। बी यहाँ पे सही है, ना कि डी। ठीक है, ओडिशा में ट्रेन एक्सीडेंट के बाद कौन सा आईआईटी ट्रेन संचालन की सुरक्षा और दक्षता तकनीक को मजबूत करने के लिए एक छेड़छाड़ रोधी सिग्नलिंग प्रणाली विकसित कर रहा है? यानी कि टैम्परिंग प्रूफ सिग्नलिंग सिस्टम जो है कौन सा आईआईटी डेवलप कर रहा है? IIT Kharagpur. Option number D, IIT Kharagpur. Bharat के प्रधानमंत्री मोदी जी की ये प्रथम राजकीय आधिकारिक यात्रा थी। राजकीय यात्रा में और जो फॉर्मल विजिट होती है, इनफॉर्मल विजिट होती है, उसमें फ़र्क होता है। राजकीय आधिकारिक यात्रा जो है मैत्रीपूर्ण द्विपक्षीय संबंधों की सर्वोच्च अभिव्यक्ति माना जाता है। तो पीएम मोदी जी इससे पहली इससे पहले कई बार यूएस विजिट कर चुके हैं, लेकिन उनकी पहली स्टेट विजिट ये कही जा रही है। तो ध्यान रखिएगा, स्टेट वर्ड इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री की ये पहली स्टेट विजिट थी, इससे पहले उनकी कई ऑफिशियल विजिट्स हो चुकी हैं। तो ऑफिशियल स्टेट विजिट ये प्रधानमंत्री की पहली थी।
इक्कीस से चौबीस जून के बीच सही। और मोदी जी ने पहली बार मतलब ये डेजिग्नेटेड स्टेट विजिट पर यूएस में गए थे एज अ प्राइम मिनिस्टर, ये भी सही। तो स्टेट विजिट को ये highest expression of friendly bilateral relationship माना जाता है। तो सारे आंसर यहाँ पे सही हो जाएंगे, मतलब सारे स्टेटमेंट सही हो जाएंगे। डी। जनरल इलेक्ट्रिक एरोस्पेस और हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के बीच एक समझौता भी हुआ है, जिसके तहत भारत के लड़ाकू विमान तेजस के लिए इंजन बनाया जाएगा और इस तरीके के इंजन को बनाने वाला भारत पांचवा देश बन जाएगा। जेम्स क्लार्क मैक्सवेल टेलीस्कोप का उपयोग करके वीनस के एटमॉस्फेयर में फॉस्फीन गैस की खोज की गई है। तो ये हमने आपको कराया था सेक्शन वाइज में। तो वीनस के एटमॉस्फेयर में फॉस्फीन गैस की खोज की गई है जेम्स क्लार्क मैक्सवेल टेलीस्कोप का उपयोग करके। स्वनिधि महोत्सव के बारे में आपको गलत कथन का चयन करना है। तो पहला कथन है कि उत्तर प्रदेश के सीएम जी ने इसका उद्घाटन किया था गोरखपुर में। वेन्यू इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। गोरखपुर में इसका उद्घाटन हुआ, सही। इसके बाद है कि इस महोत्सव का शुभारंभ जो है स्वनिधि योजना के तीन वर्ष पूरे होने के लिए किया गया है, ये भी सही। स्वनिधि योजना के तीन वर्ष हो चुके हैं, 2020 में जारी की गई थी। अमृत कार्ड वगैरह और नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन का लोगो भी यहाँ पे जारी किया गया था। अच्छा, एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि एक जून 2020 ऑफिशियल डेट है पीएम स्वनिधि योजना की लॉन्च डेट। पीएम स्वनिधि योजना की इंप्लीमेंटेशन के मामले में उत्तर प्रदेश इस समय टॉप पर है। अंटार्कटिका में टेलर ग्लेशियर है एक, वहाँ पर एक ब्लड फॉल की घटना देखने को मिलती है और ये आश्चर्यजनक घटना है जहाँ पर मतलब खून जैसे लाल रंग का झरना आपको ग्लेशियर के निकलता हुआ देखने को मिलता है और इसकी घटना का पता लगा लिया गया है फाइनली। पहली बार इस घटना को देखा गया था 1911 में और तब जो एल्गी वगैरह इसके कारण माने गए थे, लेकिन एल्गी नहीं है, जो लेक का वाटर जो है ट्रैप हो जाता है ग्लेशियर के नीचे, उसमें सॉल्ट्स वगैरह पाए जाते हैं और ऑक्सीजन के संपर्क में आने पर वो लाल झरने के रूप में दिखता है। तो यही है blood falls. National research foundation bill जो है चर्चा में है इस जो है इस वाले सेशन में, संसद के सेशन में ministry of science and technology ने अप्रूव कर दिया था, ये पार्लियामेंट में पेश किया जा सकता है। इसके तहत आर एन डी एक्टिविटीज़ यूनिवर्सिटीज़ में, कॉलेजेस में और रिसर्च इंस्टीट्यूट्स में और आर एन डी लेबोरेटरीज में पूरे देश में प्रमोट की जाएगी। एस्टिमेटेड कॉस्ट होगी इस यूनिवर्सिटी की, क्योंकि ये आर एन डी से एसोसिएटेड है, कॉस्ट ज़्यादा होगी। पचास हज़ार करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट यहाँ पर प्रस्तावित है 2023 से 2028 तक, इसके एस्टैब्लिशमेंट हो जाने के बाद। तो ये सारे स्टेटमेंट सही है और जब ये अप्रूव होकर के बन जाता है, राष्ट्रीय अनुसंधान फाउंडेशन एक्ट बन जाता है, तब इसके बारे में और भी फीचर्स हम लोग देखेंगे जो जरूरी होंगे। इनमें से कौन सा country H one B visa को रिन्यू करने की योजना बना रहा है? तो एच वन बी वीज़ा जारी कौन करता है? अमेरिका जारी करता है। यूएस जो है ये एच वन बी वीज़ा जारी करता है, जिससे आईटी प्रोफेशनल्स वगैरह जो है वहाँ पर आवागमन कर सकते हैं। जून 2023 में उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने राज्य में नवनिर्मित थारू जनजाति संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ पे किया? तो थारू जनजाति म्यूजियम का उद्घाटन किया गया है बलरामपुर डिस्ट्रिक्ट में, ऑप्शन नंबर बी। जून 2023 में शारीरिक संबंध बनाने के लिए सहमति की आयु जापान ने बढ़ाकर 16 कर दी है। पहले कितनी थी? पहले मात्र तेरह थी। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे सही है, तेरह। आप जल्दी से कमेंट करके बताइए कि इंडिया में एज ऑफ कंसेंट कितनी है, इंडिया में एज ऑफ कंसेंट क्या है। निम्नलिखित में से किस राज्य में प्रसिद्ध विहू कुह महोत्सव मनाया गया? विहू कुह महोत्सव जो है अरुणाचल प्रदेश मनाया जाता है, तांगसा ट्राइब मनाती है। Option number B, Arunachal Pradesh B.
National working plan code 2023 ये ministry of environment forest and climate change ने रिलीज़ किया है। इसका ऑब्जेक्टिव होता है social social economic cultural spiritual benefits forest से लिए जा सकें। सबसे पहले इसको अडॉप्ट किया गया था 2004 में, इसको रिवाइज किया गया था 2014 में और इसको फिर से यहाँ पे रिवाइज करके जारी किया गया है। इसका आंसर हो जाएगा डी। सारे कथन यहाँ पे सही है, डी। जून 2023 तक प्रसिद्ध अंबुबाची मेला का आयोजन किया गया था। ये किस राज्य से संबंधित है? तो अंबुबाची मेला मनाया जाता है असम में, ऑप्शन नंबर बी। सागर सामाजिक सहयोग क्या है? सागर सामाजिक सहयोग लॉन्च किया गया है। ये कॉर्पोरेट सामाजिक दायित्व यानी सीएसआर से एसोसिएटेड नए दिशा निर्देश केंद्रीय पोत, नौवहन और जल जलमार्ग मंत्रालय द्वारा जारी किए गए हैं। इस दिशा निर्देश के अनुसार बंदरगाह सीधे सीएसआर एक्टिविटीज़ चला सकेंगे। पहले सीएसआर एक्टिविटीज़ चलाने में दिक्कतें होती थी पोर्ट्स को। A sum of two percent of the total C S R expense has been earmarked for monitoring of projects under C S R programs by the ports. Ports जो भी सी एस आर प्रोग्राम चलाए जाएंगे उनकी मॉनिटरिंग के लिए टोटल सी एस आर फंड का दो प्रतिशत हिस्सा खर्च किया जाएगा, ये यहाँ पे कहा गया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है, all of the above correct. तो इससे सिंपल ये पूछेंगे कि सागर सामाजिक सहयोग इस एसोसिएटेड विद व्हाट, तो इसका आंसर हो जाएगा सी एस आर। विद्युत मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली किस महारत्न कंपनी ने आज़ादी के अमृत महोत्सव के अंतर्गत झारखंड के रांची में बिजली उत्सव मनाया? बिजली उत्सव जो है आरईसी सेलिब्रेट करती है, तो ये अभी असम में मनाया, फिर ये रांची में, तो ये बिजली उत्सव होते रहते हैं। बिजली उत्सव कौन मनाता है? आरईसी। निम्नलिखित में से उस शहर का नाम बताना है जो 2023 में विस्तारित उत्पादक उत्तरदायित्व क्रेडिट प्राप्त करने वाला देश का पहला शहरी निकाय बन गया है। तो पहला शहरी निकाय बना है Indore, option number A Indore. तो Indore municipal corporation has become the first ULB to earn EPR credit. Hemis उत्सव जिसे सेचू उत्सव कहा जाता है, ये कहाँ मनाया जाता है? आपके एग्जाम में देंगे तो हेमिस नहीं देंगे क्योंकि आप गेस कर लेंगे। तो सेचू उत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो ध्यान रखिएगा लद्दाख में, ऑप्शन नंबर सी लद्दाख में। फिर है हरियाणा सरकार ने राज्य के पद्म पुरस्कार विजेताओं को कितने रुपए मासिक पेंशन देने की घोषणा की है और साथ ही अपने राज्य की वॉल्वो बस में फ्री में यहाँ पे सवारी करने की छूट देने की घोषणा की है। Free travel in state government Volvo bus और दस हज़ार रुपये का यहाँ पे monthly pension, option number B. Nepal में अभी हेलीकॉप्टर हादसा हुआ था, पायलट जो है और पांच मैक्सिकन यात्रियों की मृत्यु हुई थी यहाँ पर। मनांग एयर प्राइवेट लिमिटेड द्वारा संचालित हेलीकॉप्टर माउंट एवरेस्ट के पास दुर्घटनाग्रस्त हुआ था। हेलीकॉप्टर ने सोलुखुम्बु जिले के पास सुरेख हवाई अड्डे से काठमांडू के लिए उड़ान भरी थी। तो ये कुछ डिटेल्स हैं, आप ध्यान रख सकते हैं। मनांग एयर प्राइवेट लिमिटेड का ये हेलीकॉप्टर था। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है डी। सुपरमार्केट में भी सिंगल यूज प्लास्टिक उत्पाद बैग पर प्रतिबंध लगाने वाला कौन सा देश विश्व का पहला देश बना है? तो सुपरमार्केट में इवन अगर वेजिटेबल भी खरीदनी है तो उसमें भी प्लास्टिक को बैन करने वाला देश बना है New Zealand, option number B New Zealand.
सिक्किम भारत का पहला ऐसा राज्य है जिसने उन्नीस सौ अट्ठानवे में S I P S U P single use plastics पर प्रतिबंध लगाया था। भारत विश्व का दूसरा सबसे बड़ा राजमार्ग नेटवर्क वाला देश बन गया है। तो इसके आंकड़ों के बारे में बताना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। पहला तो करेक्ट है कि जुलाई तक one point one point four five lakh kilometre का यहाँ पर रोड नेटवर्क है भारत के पास। संयुक्त राज्य अमेरिका के बाद दुनिया का सबसे बड़ा railway नेटवर्क है, विश्व का दूसरा सबसे बड़ा, और पिछले नौ वर्षों में देश के राजमार्ग में उनसठ प्रतिशत की वृद्धि दर्ज की गई है। इसके बाद नेशनल हाईवे नेटवर्क ट्रांसपोर्ट का, नेशनल हाईवे नेटवर्क जो है ये पूरे देश में जो चौंसठ दशमलव पाँच प्रतिशत पूरे गुड्स हैं उनको ट्रांसपोर्ट करने के काम आते हैं नेशनल हाईवेज। तो आंसर सही हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही हैं, डी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। जुलाई 2023 में किस राज्य सरकार ने न्यूनतम गारंटी आय विधेयक पेश किया है, जिसका उद्देश्य है राज्य के संपूर्ण वयस्क आबादी को गारंटीकृत मजदूरी या पेंशन प्रदान करना। मनरेगा के तहत 100 दिन के रोजगार की बात की गई थी एक वर्ष में, इन्होंने कह दिया कि 25 और एडिशनल देंगे, तो एक वर्ष में 125 दिन का रोजगार अप्रूव करने वाला पहला स्टेट बन गया है राजस्थान। तो राजस्थान ये बिल लाया है, ऑप्शन नंबर डी। जितनी भी गारंटी संबंधित स्कीम आप सुनेंगे उसमें आप जो है कांग्रेस शासित प्रदेशों के नाम लगा सकते हैं ऑप्शन में, क्योंकि गारंटी शब्द से संबंधित ज़्यादातर योजना कांग्रेस सरकार लाती रही है। तो ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में वर्ष में 25 दिन के अतिरिक्त रोजगार की गारंटी देने वाला राजस्थान देश का पहला राज्य बन गया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? 11 जुलाई 2023 को नागरिक उड्डयन महानिदेशालय ने तमिलनाडु के सलेम जिले में राज्य के, तमिलनाडु राज्य के पहले उड़ान प्रशिक्षण संगठन को मंजूरी प्रदान की थी, सही। और ईरान को एससीओ की पूर्ण सदस्यता दिए जाने के पश्चात एससीओ में कुल नौ सदस्य राष्ट्र हो गए हैं, तो ये भी सही है। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C, नौ सदस्य राष्ट्र अब एससीओ में हो गए हैं। वीर सावरकर हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल का अभी उद्घाटन किया गया है, इसके संबंध में गलत कथन का चयन करना है। नरेंद्र मोदी जी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से अंडमान निकोबार की राजधानी पोर्ट ब्लेयर में इसके नए टर्मिनल का उद्घाटन किया। पूरे टर्मिनल में प्रतिदिन 12 घंटे के लिए 100% प्राकृतिक रोशनी होगी उपलब्ध, क्योंकि उसको इस तरीके से डिजाइन किया गया है। छत पर रोशनदान के माध्यम से रोशनी प्राप्त होगी, तो इस तरीके से सस्टेनेबल फीचर्स लगाए गए हैं इसमें। चालीस हज़ार आठ सौ वर्ग मीटर के कुल निर्मित क्षेत्र के साथ 50 लाख यात्रियों को संभालने में सक्षम ये आपका पोर्ट ब्लेयर का सावरकर एयरपोर्ट का टर्मिनल होगा। तो इसमें कोई भी स्टेटमेंट इनकरेक्ट है नहीं, आंसर यहाँ पे हो जाएगा डी, उपर्युक्त में से कोई नहीं। सावरकर से एसोसिएटेड जो एक मॉडर्न हिस्ट्री में हम लोग पढ़ते हैं संगठन मित्र मेला है, आप कोई उनके सेकंड प्रोमिनेंट संगठन का नाम जल्दी से कमेंट करके बताइए, जिसकी या तो स्थापना सावरकर ने की हो या तो उससे जुड़े हों। केर पूजा नामक जो फेस्टिवल है कहाँ मनाया जाता है? केर पूजा मनाया जाता है त्रिपुरा में, ऑप्शन नंबर ए त्रिपुरा। जुलाई 2023 में दिल्ली मेट्रो ने हुडा सेंटर का नाम पहले गुरुग्राम सिटी सेंटर रखा और फिर कुछ ही घंटे बाद उसका नाम बदल करके मिलेनियम सिटी रख दिया है, मिलेनियम सिटी। तो ये काफ़ी चर्चा में रहा था, ये सही है। उसके बाद लैंसडाउन जो है उत्तराखंड के पौड़ी जिले में स्थित लैंसडाउन सिटी का नाम बदल करके अब उन्नीस सौ बासठ के भारत चीन युद्ध के नायक महावीर चक्र विजेता शहीद जसवंत सिंह के नाम पर रखा गया। यूके पीसीएस वाले इसको ध्यान रखिएगा। लैंसडाउन का नाम बदल करके जसवंतगढ़ रख दिया गया है, ठीक है। तो आंसर यहाँ पे हो जाएगा one and two both correct, C.
वैसे इसमें इनकरेक्ट बताना है तो इसका आंसर हो जाएगा D, none of the above. दोनों इनकरेक्ट नहीं है, करेक्ट है। भारत का एकमात्र चार रनवे वाला भारत का पहला हवाई अड्डा कौन सा बना है? बना है Indira Gandhi international airport Delhi, option number B. July 2023 में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने उत्तर प्रदेश के एक bank United India cooperative bank का लाइसेंस रद्द किया कर दिया है। ये कहाँ पर स्थित है? ये लोकेटेड है आपका बिजनौर में, ऑप्शन नंबर ए बिजनौर में। जुलाई 2023 में विश्व की सबसे बड़ी ऑफिस बिल्डिंग चर्चा में रही थी सूरत डायमंड बोर्स, जो कि सूरत में बन चुकी है गुजरात में। इसको वर्ल्ड्स लार्जेस्ट ऑफिस बिल्डिंग कहा जा रहा है। ये पंद्रह स्टोरी की बिल्डिंग है और ये जो है अमेरिका में अभी तक पेंटागन ऑफिस बिल्डिंग को विश्व का सबसे बड़ा माना जा, माना जाता था, उसको पीछे छोड़ चुकी है। पंद्रह स्टोरी की बिल्डिंग है, इसका इनॉग्रेशन नवंबर में प्रस्तावित है मोदी जी के द्वारा। इसको बत्तीस सौ करोड़ रुपए की लागत से चार पाँच सालों में ही इकहत्तर लाख स्क्वायर फीट जो है फ्लोर स्पेस के साथ बनाया गया है। आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पर करेक्ट हैं, डी। सत्रह जुलाई 2023 को केंद्रीय उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री पीयूष गोयल जी ने भारत दाल ब्रांड नाम से किस फसल की सब्सिडी वाली दाल लॉन्च की है? सब्सिडाइज दाल, ग्राम दाल यानी चना दाल की लॉन्च की गई है। तो साठ रुपये प्रति किलोग्राम की दर से बिकेगा। तीस किलो का पैक जो है पचपन रुपये प्रति किलोग्राम की दर से सब्सिडाइज रेट पर ही उपलब्ध कराया जा रहा है। विश्व का सबसे बड़ा जहाज भी चर्चा में था, आइकन ऑफ द सीज इसको कहा जा रहा था। जनवरी 2024 में जो है ये सेल करेगा, मतलब जो है समुद्र में चलेगा। फिनलैंड ने इसको बनाया है, फिनलैंड की शिप बिल्डिंग कंपनी है रॉयल कैरेबियन इंटरनेशनल ने इसको बनाया है। पाँच गुना बड़ा है टाइटैनिक से, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हैं। आंसर यहाँ पे डी सही है, सारे कथन यहाँ पे सही है। इनमें से कौन सा कथन इनकरेक्ट है भारत के सबसे बड़े नेचुरल आर्क के बारे में? जीएसआई ने ओडिशा राज्य में सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट में कनिका रेंज में भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क खोजा है, सही है। और भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने इसके लिए जियो हेरिटेज टैग का प्रस्ताव किया है और जियो हेरिटेज टैग वाला भारत का सबसे बड़ा नेचुरल आर्क ही बन जाएगा, सही। नेचुरल आर्क की अधिकतम ऊंचाई चौड़ाई सात और पंद्रह मीटर है, तो इसमें इनकरेक्ट कुछ भी नहीं है, सारे स्टेटमेंट करेक्ट है, तो आंसर हो जाएगा डी। ये जुरासिक पीरियड से जुड़ा हुआ ये नेचुरल आर्क माना जा रहा है, मतलब काफ़ी प्राचीन है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। जुलाई 2023 में निम्नलिखित में से किस राज्य सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक सब्सिडी पोर्टल लॉन्च किया है? इलेक्ट्रिक वाहनों के लिए एक सब्सिडी पोर्टल लॉन्च किया है उत्तर प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर ए उत्तर प्रदेश ने, ए। अरुणाचल प्रदेश के बुमला पास के तवांग क्षेत्र के स्थानीय चरवाहों द्वारा चाचिन चराई उत्सव मनाया जाता है, सही। जुलाई 2023 में पाकिस्तान इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का चौथा सबसे बड़ा कर्जदार बन गया है, ये भी सही है। आंसर सही हो जाएगा सी, वन एंड टू बहुत करेक्ट, सी। तो सबसे बड़े कर्जदार के मामले में अर्जेंटीना टॉप पर है, फिर इजिप्ट है, फिर यूक्रेन है और पाकिस्तान ये फोर्थ पर आ गया है।
आगे हम लोग बढ़ते हैं। जुलाई 2023 में आम जन के लिए भारत का पहला वैदिक theme park Ved one park कहाँ पे खोला गया है और इसका उद्घाटन किसने किया? ये ग्रेटर नोएडा में खोला गया इसका उद्घाटन वहाँ मतलब उत्तर प्रदेश के सीएम ने किया है, योगी आदित्यनाथ जी ने। Option number C. Ved one park का मतलब है इसमें बरगद, कल्प वृक्ष और नारियल जैसे पचास हज़ार से अधिक पौधे लगाए गए हैं, जिनका उल्लेख हमको वैदिक लिटरेचर में देखने को मिलता है। विश्व के पहले heritage Chambal river river front के बारे में गलत कथन इसमें चुनना है। पहला कथन है कि विश्व का पहला चंबल हेरिटेज रिवर फ्रंट बनके तैयार हो गया है, ठीक है, मतलब ये हेरिटेज जो है रिवर फ्रंट विश्व का पहला है, ठीक। इसको राजपूताना और हाड़ौती आर्किटेक्चर में बनाया गया है, ये भी सही। भारत का पहला एलईडी गार्डन यहाँ बनाया जाएगा, यानी कि पेड़ पौधे जो आप लोग देखेंगे वो आपके एलईडी से मतलब दिखाए जाएंगे। भारत में पहली बार ये टेक्निक यूज होगी, सही। इसका आंसर हो जाएगा D, none of the above. RS के लिए काफ़ी जरूरी हो सकते हैं फैक्ट, ध्यान रखिएगा। जुलाई 2023 में भारत ने चावल निर्यात बंद करने की घोषणा की है। मानसून की अनिश्चितता को देखते हुए नॉन बासमती राइस का एक्सपोर्ट यहाँ पे बंद कर दिया है। इंडिया जो है पूरे वर्ल्ड में राइस एक्सपोर्ट में 40 परसेंट अपना हिस्सा रखता है, ये भी बताया गया था। तो बासमती राइस भारत एक्सपोर्ट करता रहेगा, नॉन बासमती राइस भारत ने फिलहाल के लिए बंद कर दिया है। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। यूएन में हिंदी के उपयोग के संवर्धन हेतु भारत ने यूएन को कितना योगदान दिया है? तो भारत ने योगदान दिया है करीब टेन लाख यूएस डॉलर्स का, जो कि करीब आठ दशमलव दो करोड़ रुपए होते हैं। यहाँ पे वो सही हो जाएगा सी। साउथ सेंट्रल railway ने काचीगुड़ा रेलवे स्टेशन में तेलंगाना में रेस्टोरेंट ऑन व्हील सर्विस शुरू की थी, जो कि काफ़ी चर्चा में रही थी। भारतीय रिजर्व बैंक ने अंतर्राष्ट्रीय व्यापार के लिए रुपए में चालान और भुगतान की अनुमति दे दी है, तो ये सही है। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct. निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वर्ष 2024 में लोकसभा चुनाव में 26 पार्टियों से बना विपक्षी दल गठबंधन इंडिया के रूप में जाना जाएगा, ठीक है, I N D I A के रूप में जाना जाएगा। रशिया ने एग्रीमेंट से खुद को जो है विड्रॉ कर लिया है, जो ब्लैक सी एग्रीमेंट है जो कि ग्रेन एक्सपोर्ट अलाउ करता है, और युद्ध के चलते रेस्ट्रिक्शंस भी यूक्रेन के फूड एक्सपोर्ट पर रशिया ने लगा दिए हैं। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा C, one and two both correct, C one and two both correct. इसके बाद हम आ जाते हैं, हाल ही में कौन सा देश वैश्विक संकट समाधान समूह के चैंपियंस ग्रुप में शामिल हुआ है? तो ये वैश्विक संकट समाधान समूह चैंपियंस ग्रुप में लेटेस्ट भारत शामिल हुआ है जुलाई में, ऑप्शन नंबर ए इंडिया। इसमें कौन कौन से देश शामिल हैं? अभी बांग्लादेश शामिल है, Barbados, Denmark, Germany, Indonesia, Senegal शामिल है, भारत भी इसमें शामिल हो गया है। इसकी स्थापना मार्च 2022 में हुई थी, नया नहीं मतलब ये नया ही ग्रुप बना है। क्रिटिकल ग्लोबल इश्यूज जैसे फूड और एनर्जी सिक्योरिटी चैलेंजेस को डील करने के लिए ये ग्रुप बनाया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य गिग श्रमिकों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य बना है? तो ऐसा करने वाला राज्य बना राजस्थान। गिग वर्कर्स के लिए कानून बनाया गया है इसमें।
गिग वर्कर्स में एग्जांपल है डिलीवरी पार्टनर्स या फिर जो डिलीवरी बॉयज़ या गर्ल्स होते हैं बेसिकली फ़ूड एग्रीगेटर्स जैसे होते हैं स्विगी जोमेटो उनके तो उनके लोगों को डिलीवरी डिलीवरी पर्सनस को डिलीवरी एग्जीक्यूटिव्स को गिग वर्कर्स हम लोग कह सकते हैं। इसमें कहा गया है कि जो नियम बनाए गए हैं उसका उल्लंघन करता है कोई भी एग्रीगेटर जैसे स्विगी जोमेटो तो उन पर पहली बार में पाँच लाख का जुर्माना और बार बार कॉन्ट्रीवेंशन करने पर पचास लाख तक का जुर्माना लगाया जा सकता है। विदेश मंत्रालय के आंकड़ों के अनुसार 22 देशों के बैंकों ने भारतीय बैंकों में रुपए में भुगतान के लिए वॉस्ट्रो अकाउंट्स खोल लिए हैं। वॉस्ट्रो अकाउंट मतलब जो एक बैंक दूसरे के बदले खोलता है व्यापार लेन देन के लिए। आरबीआई ने जो है भारतीय कारोबारियों को रुपए में अंतर्राष्ट्रीय कारोबार करने की इजाज़त देने संबंधी नियम जुलाई 2022 में जारी कर दिए हैं। आंसर सही हो जाएगा C, one and two both correct, C. हाल ही में किस देश के लोगों को चिकित्सकीय रूप से अपना लिंग परिवर्तन करने के लिए सर्जरी कराने पर प्रतिबंध लगा लगाया है? तो ये किसने किया है? रशिया ने किया है। रशिया ने लोगों को जो मतलब मेडिकली जो महिला से पुरुष, पुरुष से महिला बन रहे थे, जेंडर चेंज अपना कर रहे थे, तो जेंडर रीअसाइनमेंट सर्जरी पर रोक लगा दी है रशिया ने, ऑप्शन नंबर सी। ओपेनहाइमर पर जो क्रिस्टोफर नॉलन की पिक्चर आई है ओपेनहाइमर, तो इसकी वजह से चर्चा में आए हैं। जूलियस रॉबर्ट ओपेनहाइमर की कहानी है जो परमाणु बम के जनक यानी फादर ऑफ एटॉमिक बॉम्ब कहे जाते हैं। तो ये थोड़ा सा स्टैटिक फैक्ट भी है, ये पूछा जा सकता है। इनका जन्म कहाँ पे हुआ, जन्म कब हुआ था? 1904 में न्यूयॉर्क में हुआ था, ठीक है। यहाँ पे आंसर हो जाएगा D, all of the above. July 2023 में खबरों में रहा भारत का पहला निजी हिल स्टेशन लवासा, ये कहाँ पे है? तो लवासा जो है ये हिल स्टेशन आपका महाराष्ट्र के पुणे के पास है, ठीक है, महाराष्ट्र के पुणे के पास है। और इसको नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल से मंजूरी मिलने के बाद डार्विन प्लेटफॉर्म इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनी को सेल कर दिया गया है एक तरीके से, ठीक है। ये कब बना था? 2000 में हिंदुस्तान कंस्ट्रक्शन कंपनी ने इसको बनाया था। इंडिया का फर्स्ट प्राइवेट हिल टाउन ये कहलाया था। हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें D, all of the above correct, Lavasa के बारे में। 24 जुलाई 2023 को किस देश की संसद ने सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों को सीमित करने वाले विधेयक को मंजूर किया था? तो ये बिल पारित किया इसराइल ने, वहाँ पर सुप्रीम कोर्ट की शक्तियों को कर्टेल करने का काम किया है। ग्लोबल साउथ वर्ल्ड चर्चा में रहा था फिर से, क्योंकि अफ्रीका, एशिया और लैटिन अमेरिका के कई प्रभावशाली देशों ने नाटो का समर्थन करने से मना कर दिया था, तो ये सही। उसके बाद ग्लोबल साउथ से तात्पर्य उन देशों से जिन्हें अक्सर विकासशील, अल्प विकसित या फिर अविकसित के रूप में जाना जाता था, मुख्य रूप से अफ्रीकन, एशियन और लैटिन अमेरिकन कंट्रीज में आते थे, ठीक है। न्यूजीलैंड, ऑस्ट्रेलिया एक्सेप्शन है, वो नॉर्थ में नहीं थे लेकिन उनको डेवलप्ड ही माना जाता है शुरू से। ग्लोबल साउथ टर्म पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में दिया गया था कार्ल ओग्लेस्बी के द्वारा, तो ये सही है। ग्लोबल साउथ अब कह रहे हैं, पहले इनको थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज भी कहा जाता था, जाता था डेवलपिंग कंट्रीज को। इस तरीके से हमारा आंसर सही हो जाएगा D, all of the above यहाँ पर करेक्ट है। Sai Heera global convention centre के बारे में क्या सही है? तो ये आंध्र प्रदेश के पुट्टपर्थी में वहाँ के सीएम ने इनॉग्रेट किया, लिखा हुआ है, जो कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट है। इसको भारत के पीएम ने इनॉग्रेट किया है, सत्य साई सेंट्रल ट्रस्ट के द्वारा इसको बनाया गया है और छप्पन हज़ार पाँच सौ वर्ग फुट में बना है। तो Sai Heera global convention centre का उद्घाटन पीएम जी ने किया था आंध्र प्रदेश में, तो इसका आंसर हो जाएगा two and three only, B यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, बी।
बलिदान स्तंभ का उद्घाटन जो है किसने किया था जम्मू कश्मीर में? जम्मू कश्मीर में बलिदान स्तंभ का उद्घाटन किया गृह मंत्री अमित शाह ने। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे सही है। यहाँ पर एक फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी का भी उद्घाटन इन्होंने किया। उद्घाटन नहीं किया मतलब फाउंडेशन स्टोन रखा। कोरोना वायरस के नए variant M E R S C O V के बारे में आपको बताना है क्या सही है। अबू धाबी में कोरोना वायरस का नया वेरिएंट मर्सकोव देखा गया है। अबू धाबी में यूएई की कैपिटल में। साल 2012 में पहली बार इसकी पहचान अबू धाबी में ही की गई थी। मतलब अबू धाबी में ये पहला मामला देखा गया जब साल 2012 में पहली बार इसकी पहचान की गई थी। एम ई आर एस के मुख्य लक्षण फ्लू जैसे होते हैं और एक्सपोजर से दो से चौदह दिन के बाद विकसित होते हैं। सही है, आंसर यहाँ पर सही हो जाएगा डी, सारे कथन यहाँ पे सही है। जानकारी दी गई थी कि वित्त वर्ष 2022-23 में मनरेगा के तहत पाँच करोड़ से अधिक जॉब कार्ड रद्द किए गए हैं। सर्वाधिक जॉब कार्ड कहाँ पर रद्द किए गए थे? सर्वाधिक जॉब कार्ड रद्द किए गए थे वेस्ट बंगाल में, option number B West Bengal में, ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गुजरात के काकरापार परमाणु ऊर्जा परियोजना यानी जिसको के ए डबल पी बोलते हैं, भारत का पहला स्वदेशी रूप से विकसित 700 मेगावाट परमाणु रिएक्टर ने सफलतापूर्वक कॉमर्शियल कह सकते हैं ऑपरेशन अपना शुरू कर दिया है। ये सही है। इसके बाद ये आपको थोड़ा सा हिस्ट्री में ले जाते हैं। तारापुर महाराष्ट्र में एटॉमिक पावर स्टेशन जो बना था, ये फर्स्ट इंडिया का एवर न्यूक्लियर पावर प्लांट था, जो कि इंडिया ने डेवलप किया था यूएस कोलैबोरेशन से। इसके लिए एग्रीमेंट जो है पाँच साल पहले हुआ था, ऑफिशियली ऑपरेट करना इसे स्टार्ट किया था उन्नीस सौ उनहत्तर में। दोनों स्टेटमेंट सही है, हमारा आंसर हो जाएगा D, none of the above D. दोनों देशों के बीच ई कॉमर्स के उद्देश्य से इंडिया पोस्ट और कनाडा के पोस्ट के बीच अंतर्राष्ट्रीय ट्रैक्ड पैकेट सेवा कब शुरू की गई है? तो इसको शुरू किया गया था एक जुलाई 2023 से, ऑप्शन नंबर सी, एक जुलाई 2023 से। इसके बाद चीन के नए जासूसी विरोधी कानून के बारे में क्या सही है? चीन ने अपना नया जासूसी विरोधी कानून पेश किया है। उन्होंने कहा कि एस्पियोनाज और स्पाइंग को नेशनल सिक्योरिटी के लिए खतरा नहीं बनने दिया जाएगा इस लॉ के तहत। तो one and two both correct, इसमें आंसर सही हो जाएगा डी, दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है। Health priority agenda on microbial resistant, ये किन एजेंसीज या एजेंसी ने जो है प्रेजेंट किया? डब्ल्यू एच ओ ने, world organisation of animal health ने, फूड एंड एग्रीकल्चरल ऑर्गेनाइजेशन ने, यूनाइटेड नेशंस एनवायरनमेंट प्रोग्राम, सभी ने मिलकर के ये priority agenda anti microbial resistant पर पेश किया है, क्योंकि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट आगे जाकर के एक बड़ा खतरा बन सकता है अगर इसको कंटेन नहीं किया गया। मेन ऑब्जेक्टिव ये है कि सब रिसर्च वगैरह करेंगे कि एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंट का ट्रांसमिशन विभिन्न रीजन्स में और एनवायरनमेंट में क्यों हो रहा है। इसके बाद जुलाई 2023 में ताइवान ने अपना ताइपे आर्थिक और सांस्कृतिक केंद्र, ठीक है, Taipei economic and cultural centre July 2023 में भारत में कहाँ पे खोला है?
तो Taipei economic and cultural centre खुला है भारत में, मुंबई में, ऑप्शन नंबर बी। तो Taiwanese diplomatic office already operational है न्यू दिल्ली और चेन्नई में। ये नया कल्चरल इकोनॉमिक सेंटर खुला है मुंबई में। आंसर सही हो जाएगा इसमें बी। ताइवान ने चीनी हमले की आशंका के बीच अपने कई सारी कंपनियों को भारत में शिफ्ट करने का फैसला किया है। कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी यहाँ पे आ चुकी है कि रिजर्व बैंक ने कहा है कि आप जो भी credit debit prepaid card use करते हैं तो उसमें आप चुनाव कर सकेंगे कि आप कौन सा नेटवर्क चाहते हैं, रूपे यूज़ करना चाहते हैं, मास्टर कार्ड की वीज़ा, ठीक है, जिस जो आप चाहें वो यूज़ कर सकते हैं। अभी तक क्या होता है कि कंपनी की तरफ से, बैंक की तरफ से जो आता है वो यूज़ करना पड़ता है। तो एक अक्टूबर से फैसिलिटी मिलने लगेगी। आंसर सही हो जाएगा इसमें डी। सारे कथन यहाँ पे सही हैं। खर्ची पूजा जो है ये त्रिपुरा में मनाया जाने वाला एक लोकप्रिय महोत्सव है, सही। अगला है, प्रधानमंत्री जी ने अपनी प्रथम राजकीय अमेरिकी यात्रा के दौरान प्रेसिडेंट बाइडन को the the ten principle Upanishad पुस्तक का अंग्रेजी अनुवाद जो है भेंट किया था। अंग्रेजी अनुवाद का पहला संस्करण भेंट किया द टेन प्रिंसिपल उपनिषद। तो ये पुस्तक में भारतीय आध्यात्मिकता, इंडियन स्पिरिचुअलिटी की चर्चा की गई है और भारतीय कवि गुरुदेव रविन्द्रनाथ टैगोर के प्रभाव पर प्रकाश इसमें डाला गया है। तो ये बुक जो है गिफ्ट की थी पीएम जी ने अपने काउंटर पार्ट को अपनी फर्स्ट स्टेट विजिट के दौरान। आंसर यहाँ पे सही हो जाएगा डी। इनकरेक्ट कोई स्टेटमेंट नहीं है, सारे स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट हो रहे हैं। ठीक है, आंसर सही हो जाएगा डी। भारत की पहली हाइड्रोजन ट्रेन संचालन के बारे में क्या सही है? इसका संचालन हरियाणा के जींद से सोनीपत जिले के बीच होगा। जींद से सोनीपत डिस्ट्रिक्ट के बीच इंडिया की फर्स्ट हाइड्रोजन पावर्ड ट्रेन चलेगी, सही है। हाइड्रोजन ट्रेनें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को बिजली में बदलने के लिए फ्यूल सेल का उपयोग करेंगी, सही। और इस पहल का उद्देश्य कार्बन उत्सर्जन को कम करना और प्रदूषण से निपटना है, ये भी सही। क्योंकि इसका बाई प्रोडक्ट क्या होता है? वाटर वेपर होता है, जो कि कोई पोल्यूशन कॉज करता नहीं है। आंसर सही हो जाएगा इसमें डी। डी यहाँ पे सही है, सारे स्टेटमेंट करेक्ट है। वर्तमान में हाइड्रोजन की ट्रेन कहाँ पे चल रही है? केवल जर्मनी में। हिमाचल प्रदेश के पर्वतारोही अमित कुमार नेगी ने ईरान के सबसे ऊंचे पर्वत दमावंद पर सफलतापूर्वक चढ़ाई की है और ऐसा करने वाले पहले भारतीय बन गए हैं। स्वीडन ने अभी हाल ही में, स्वीडन के कोर्ट ने कुरान बर्निंग प्रोटेस्ट को अलाउ कर दिया था, यानी मस्जिद के बाहर लोग कुरान जलाकर अपना प्रोटेस्ट दर्ज कर रहे थे और ऐसा इसलिए इन्होंने कहा कि उनके यहाँ पर कोई ब्लास्फेमी लॉ नहीं है, यानी ईश निंदा कानून नहीं है, तो इस वजह से उनको अलाउ करना पड़ेगा प्रोटेस्ट। दोनों स्टेटमेंट इसमें सही हो रहे हैं, आंसर सही हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, C. आगे बढ़ते हैं, गुजरात के पहले ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट, जिसको पहले हीरासर ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट कहा जा रहा था, अब इसका नाम बदल करके आधिकारिक रूप से राजकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट कर दिया गया है। तो हीरासर में बन रहा है, गुजरात से करीब तीस पैंतीस किलोमीटर दूर हीरासर विलेज है, वहाँ पे ये बन रहा है, तो ये सही है। इसके बाद है कि राजकोट इंटरनेशनल एयरपोर्ट को गति शक्ति प्रोजेक्ट के अंतर्गत शामिल किया जा चुका है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें C, one and two both correct, one and two both correct, C.
किस राज्य सरकार ने राज्य में पेसा एक्ट उन्नीस सौ छियानवे को लागू करने के लिए सार्वजनिक परामर्श के लिए ड्राफ्ट जारी किया है? तो झारखंड ने पब्लिक मतलब ओपिनियन जानने के लिए ड्राफ्ट जारी कर दिया है। जो शेड्यूल्ड एरियाज जो हैं किस स्टेट में ही ध्यान रखिए, दस राज्य ऐसे हैं अभी, जैसे आंध्र प्रदेश है, छत्तीसगढ़ है, गुजरात है, हिमाचल प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, ओडिशा, राजस्थान, तेलंगाना। तो यहाँ पर कुछ राज्य का हिस्सा ऐसा है जो, जो मतलब फिफ्थ शेड्यूल में आते हैं। इनमें से इन दस में से आठ राज्य ऐसे हैं जो अब तक अपने राज्य में राजकीय पंचायती राज अधिनियमों के अधीन पेशा नियमों को तैयार करके और लागू कर चुके हैं। ठीक है, तो झारखंड जो है अगला हो सकता है, देखते हैं हम लोग। आगे है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? भारतीय मानक ब्यूरो ने प्लास्टिक प्रदूषण को कम करने के लिए और सस्टेनेबिलिटी को इंक्रीज करने के लिए कृषि उप उत्पादों से बने भोजन परोसने के खास बर्तनों के लिए ये स्टैंडर्ड्स अपने जारी कर दिए हैं कि मतलब जो पत्तलें होती हैं उनके भी अब जो है इंडियन स्टैंडर्ड आ चुके हैं। केनरा बैंक अपने रुपे क्रेडिट कार्ड के माध्यम से व्यापारियों के लिए यूपीआई भुगतान शुरू करने वाला भारत का पहला सार्वजनिक बैंक बन गया है। तो रुपे क्रेडिट कार्ड में नहीं कोई करता था, डेबिट कार्ड में तो हो जाता था, क्रेडिट कार्ड से अलाउ करने वाला भारत का पहला बैंक बना है Canara bank. GAIL India limited जो कि नेचुरल गैस कंपनी है, इनको ऑथराइज्ड इकोनॉमिक ऑपरेटर का टी थ्री स्टेटस मिला है central board of indirect taxes और कस्टम्स के द्वारा। ठीक है, तो ये भी सही है, आंसर सही हो जाएगा इसमें डी। कोई भी कथन यहाँ पर इनकरेक्ट नहीं है, आंसर हो जाएगा डी। जुलाई 2023 में दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र सरकार संशोधन विधेयक 2023 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूर किया था। ये वैसे हम लास्ट मंथ भी आपको बता चुके हैं। छत्तीसगढ़ में धनुहार, धनुआर, किसान, सौरा, सांवरा, बिंझिया, ये ट्राइब्स जो हैं अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल हो चुकी हैं। ठीक है, मतलब राज्यसभा ने मंजूरी दे दी है। तो आपसे एग्जाम में ये सब नहीं पूछे हैं, आपसे एग्जाम में पूछते हैं कि किसान ट्राइब जो है या फिर सौरा ट्राइब या फिर बिंझिया ट्राइब जो है ये आपको कहाँ पे देखने को मिलती है, तो इसका आंसर हो जाएगा छत्तीसगढ़, ये ध्यान रखिएगा। तो आंसर सही हो जाएगा C, one and two both correct. तो दोनों कथन यहाँ पे सही हैं, one and two both correct. अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र भारत मंडपम के बारे में क्या सही? भारत मंडपम और प्रगति मैदान में अंतर्राष्ट्रीय प्रदर्शनी सह सम्मेलन केंद्र परिसर का लोकार्पण किया गया था। जी ट्वेंटी का टिकट और जी ट्वेंटी कॉइन भी यहाँ पे जारी किया गया था पीएम मोदी जी के द्वारा, सही है। और सत्ताईस सौ करोड़ रुपए की लागत से निर्मित ये केंद्र 123 एकड़ के व्यापक परिसर में फैला हुआ है, ये भी सही। तो इसमें कोई भी कथन गलत नहीं है, आंसर सही हो जाएगा इसमें डी। तो इसमें दर्शक क्षमता इतनी है कि ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में प्रसिद्ध ओपेरा हाउस को भी पीछे छोड़ देती है। State institute for empowering and transforming Uttarakhand, तो जैसे हमने कहा था कि उत्तर प्रदेश जल्द ही अपने राज्य के राज्य के योजना आयोग को एक थिंक टैंक के रूप में, नीति आयोग की तर्ज पर एक थिंक टैंक के रूप में डेवलप करेगा। उसने तो नहीं किया, लेकिन उत्तर प्रदेश के अलावा ये उत्तराखंड ऐसा कर चुका है। उत्तराखंड गवर्नमेंट ने अभी हाल में state institute for empowering and transforming Uttarakhand इस नाम से नीति आयोग की तर्ज पर एक थिंक टैंक डेवलप किया, जिसको शॉर्ट में सेतु कहा जाएगा। शॉर्ट में क्या कहा जाएगा? सेतु।
तो इस तरीके से एक थिंक टैंक इन लोगों ने डेवलप किया, कर लिया अपने स्टेट में और स्टेट प्लानिंग कमीशन को इन लोगों ने अबॉलिश कर दिया है, ठीक है, मतलब उसका विघटन कर दिया है। पहला स्टेटमेंट करेक्ट, दूसरा भी करेक्ट। और स्टेट प्लानिंग कमीशन के विघटन के बाद जो ये सेतु बना है थिंक टैंक, इसके चेयरपर्सन कौन होंगे? स्टेट चीफ मिनिस्टर। तो हमारा आंसर सही हो जाएगा इसमें डी, सारे कथन यहाँ पे सही हैं। इसका फुल फॉर्म ध्यान रखिएगा, state institute for empowering and transforming Uttarakhand, SETU.